तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ एक न्यू anime सीरीज़ जिसका नाम है सर्चिंग फॉर इमोर्टल्स। और गाइस यह anime सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसमें हमें cultivation और करंट वर्ल्ड में जैसे टेक्नोलॉजी ये सारी चीज़ें भी देखने को मिलेंगी। तो अगर आपको हमारी इस वीडियो की एक्सप्लेनेशन पसंद आएगी ना तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के एपिसोड की स्टार्टिंग करते हैं। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमारे मेन कैरेक्टर को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है लिंचन, और इसके पीछे कुछ गुंडे पड़े होते हैं। ये पैसे वाले गुंडे होते हैं, मतलब पैसे उधार लिए होते हैं, तो इसी के चक्कर में गुंडे पड़े होते हैं। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन बताता है कि उसके फादर और मदर अचानक गायब हो गए, मतलब किडनैप किया गया था या गायब हो गए, कुछ भी आइडिया नहीं है, बट वो गायब हो गए और ये गुंडे तभी से उसके पीछे पड़े हुए। हमारा मेन कैरेक्टर काफ़ी तेज भाग रहा होता है और फाइनली उन गुंडों से बचकर भाग जाता है। गुंडे भी कहते क्या ही बंदा था यार, कितना ज़्यादा तेज भागता है। उसके बाद हमें ऊपर ही दिखाया जाता है हमारा जो मेन कैरेक्टर लिंचन होता है वो एक पेड़ पर बैठा होता है। लिंचन भी कहता है बाल बाल इन गुंडों से चलो आज बच गया। उसके बाद जो लिंचन होता है वो अपना फ़ोन निकालता और कहता ओ तेरी, आज तो मुझे अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने के लिए जाना है, वह रेस्टोरेंट में मेरा वेट कर रही होगी, चलो मैं पहले से ही बहुत ही ज़्यादा लेट हो चुका हूँ। जो लिंचन होता है वह रेस्टोरेंट में काफ़ी तेज़ी के साथ पहुंच जाता है और हमें लिंचन की गर्लफ्रेंड को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है जियावे। वहाँ पर जियावे भी लिंचन को देखती है। लिंचन बोलता है सच में जियावे आज तो तुम काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही हो। तो जियावे बोलती है मैं तो हर दिन ही ब्यूटीफुल लगती हूँ। अरे आज तुम पिछले दिनों से भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो। वहाँ पर जो वो लड़की होती है जिसका नाम होता है जियावे, वह हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन से पूछती है अच्छा अच्छा तुम्हारे मदर फादर का कोई न्यूज़ मिला कि आखिर वो लोग कहाँ गायब हो गए हैं? वहाँ पर लिंचन सैड होते बोलता नहीं, मैंने बहुत ही ज़्यादा ढूंढा, मैंने पुलिस में भी उसकी कंप्लेन की, लेकिन पुलिस भी मेरे मदर फादर को नहीं ढूंढ पा रही है। मैं कई दिनों से पुलिस स्टेशन भी जा रहा हूँ, लेकिन पुलिस स्टेशन से भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही कि मेरे फादर और मदर कहाँ चले गए। तब वहाँ पर जो जियावे होती है वह कहती है अच्छा तुम्हारी मदर और फादर की कंपनी उसकी क्या हालत है, क्या वो तुम्हारे नाम हो गई? वहाँ पर जियावे थोड़ा सा मतलब सैड हो जाता और गुस्से में कहता नहीं, मेरे फादर का जो फॉर्मर असिस्टेंट था उसने कंपनी में कुछ धोखेधड़ी कर कर पूरी कंपनी को अपने नाम करवा लिया और शेयर होल्डर्स भी अब उसी के साइड हो चुके हैं, मतलब मेरे का मेरे हाथ से कंपनी भी चली गई। वहाँ पर वो जो जियावे होती है अब उसका हमें थोड़ा सा नेगेटिव रूप देखने को मिलता है और सोचती है इस लड़के के हाथ से कंपनी भी चली गई, इतना ज़्यादा मतलब बुद्धू कैसे हो सकता है, दस मिलियन डॉलर की वह कंपनी थी, इतनी ज़्यादा बड़ी कंपनी, इसको कुछ भी नहीं मिला, अब ये कंगाल हो चुका है, मैं इसके पैसों की वजह से इसके पास आई थी। इसलिए वह लिंचन से बोलते लिंचन दरअसल मैंने तुम्हारे और मेरे रिलेशन के बारे में अपने फादर और मदर से बात किया, और उन्होंने सीधे हमारे रिश्ते को मना कर दिया, इसलिए मैं ये रिलेशन तुम्हारे साथ तोड़ना चाहती हूँ। आज से तुम मेरा पीछा मत करना, जो भी हमारे बीच में रिश्ता उश्ता था वो सारा आज मैं ख़त्म करती हूँ। ये लो, तुमने मुझे अपना बर्थडे प्रेजेंट दिया था ना, ये रिंग, ये रख लो। और सीधे रिंग देती नहीं बल्कि कचड़े में डालकर वहाँ से चली जाती है और ब्रेकअप कर लेती है। यहाँ पर लिंचन भी अपनी गर्लफ्रेंड जियावे को ऐसा धोखा देता हुआ देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक था, उसे बहुत ही बड़ा सदमा लगता है क्योंकि जियावे उसके साथ बहुत ही टाइम से हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन था और लिंचन को इस बात पर विश्वास ही नहीं हो रहा था कि जियावे ने उसे धोखा दे दिया, वो कंगाल हो चुका है, ये लड़की उसके साथ केवल पैसों के लिए थी। यही सारी बातें सोचते हुए जियावे भी सॉरी गाइस लिंचन भी रास्ते पर चल रहा होता है, तभी उसे पीछे से कुछ गुंडे डंडे से मार देते हैं, जिससे हमारा जो लिंचन होता है वो सीधे ज़मीन पर गिर जाता है। गुंडे भी सीधे हमारे लिंचन के पास आते हैं और कहते हैं क्या बेटा तू हमारे पैसे वापस नहीं लौटाएगा। वहाँ पर जो गुंडों का लीडर होता है वो सीधे ही लिंचन के पास आता है और उसके पास एक नोट्स निकाल कर दिखाता है और कहता है ये देख, तेरे फादर ने हमसे पूरे तीन लाख युआन पैसे उधार लिए थे, तो चुपचाप हमारे पैसे हमें वापस कर दे, हम तुझे केवल तीन दिन का मौका देते हैं, देख ले ध्यान से ये लेटर देख ले, इस पर तेरे फादर ने साइन भी किया था, देख हम तुझे केवल तीन दिन का मौका देते हैं, अगर तीन दिनों के अंदर तूने हमारे सारे पैसे हमें वापस नहीं लौटाए तो हम तुझे बहुत ही ज़्यादा पीटेंगे और तेरा जो टूटा फूटा घर है ना वो भी तोड़ ताड़ कर रख देंगे और पूरा घर भी जला देंगे। और ये सारी धमकी देने के बाद वो सारे गुंडे भी हमारे लिंचन को मारता उड़ता हुआ वहाँ से चले जाते हैं। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो अपने घर पर वापस पहुँचता है और सोचता है उसके मदर और फादर किस खतरे में होंगे कि आखिर वो मिल नहीं रहे हैं। साथ ही साथ ये गुंडे उसके पीछे ऊपर से पड़े हैं। उसके मदर या फादर दोनों ही दस मिलियन कंपनी के, इतनी बड़ी कंपनी के मालिक थे, आखिर वो गुंडों से तीन लाख उधार क्यों लेंगे। बट उस पेपर पर उसके फादर के ही साइन थे, यानी उस लेटर में तो कुछ तो अजीब है। बट वहाँ पर जो लिंचन होता है वो सीधे कमरे में चला जाता है और और भी अपनी गर्लफ्रेंड के अभी भी एकदम धोखे से एकदम उसे सदमा लगा होता है। वो पिछली बातों को याद करता है और ज़ोर ज़ोर से रोने चिल्लाने लगता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है, इधर से उधर कमरे का सामान फेंकने लगता है। उसे अपने ऊपर काफ़ी ज़्यादा गिल्ट महसूस कर रहा था कि उसने एक ऐसी लड़की से प्यार किया जिसने उसे धोखा दे दिया। वह काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता है। तभी पीछे से एक आवाज़ आती है, बच्चे तुम लगता है बहुत ही ज़्यादा दुख में हो। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और आवाज़ की तरफ देखने लगता है और कहता है आखिर ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, ये तो आवाज़ एक बूढ़े की लगती है। लेकिन मेरे घर में तो कोई बूढ़ा रहता नहीं है, मैं तो अपने पूरे घर में अकेला रहता हूँ। तभी हमें लिंचन के जो लॉकेट नहीं था उसमें अजीब सी चमक दिखाई जाती है, पूरा लॉकेट ही चमकने लगता है। लिंचन भी लॉकेट को चमकता हुआ देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक में होता है। जो लॉकेट होता है वो वहाँ पर एक अजीब सी सीनरी रखी होती है, मतलब ऐसे टेबल पर कुछ पहाड़ वहाड़ बनाए होते हैं, वहीं पर जाकर चमकने लगता है। पूरा वो जो टेबल पर पहाड़ वहाड़ बना होता है वो चमकने लगता है और अचानक से वहाँ पर कुछ अजीब से दृश्य दिखाई दिए जाते हैं, जहां पर एक अजीब सा वर्ल्ड दिखाई दिया जाता है। वहां पर लिंचन भी इस अजीब से वर्ल्ड को देखकर काफी ज्यादा शौक में होता है। तभी वहां पर एक पोर्टल ओपन हो जाता है। जो पोर्टल होता है वो सीधे ही लिंचन को अपने अंदर खींच लेता है। वहां पर लिंचन पोर्टल से दूर जाने की कोशिश तो करता है, बट पोर्टल की सक्शन फोर्स काफी ज्यादा स्ट्रांग थी, लिंचन पोर्टल के अंदर ही चला जाता है। उसके बाद हमें पोर्टल के अंदर का सीन दिखाया जाता है, जहां पर लिंचन आसमान से गिर रहा होता है और कहता है अरे यार ये मैं कहाँ आ रहा हूँ, मैं तो लगता आज गया, इतने ऊंचा से मैं गिर रहा हूँ तो आज तो मैं खत्म ही हो जाऊंगा। लेकिन वह गिरता नहीं है, बल्कि एक पहाड़ पर आकर अचानक से रुक जाता है। वहां पर लिंचन कहता है अरे मैं तो हवा में टंग गया, मैं तो अपने पैर हाथ भी नहीं घुमा पा रहा हूँ। और वहीं पर हमें दो एल्डर्स को दिखाया जाता है जो बैठकर चेस खेल रहे होते हैं, जिसमें से पहला एल्डर्स अपनी चाल चलता है और कहता है यहाँ पर तो कोई बंदा आया है, इस दुनिया में कोई आ भी सकता है क्या। वहां पर वो जो बूढ़ा होता है वह कहता है इंटरेस्टिंग। उसके बाद दूसरा बूढ़ा जो चेस खेल रहा होता है वहां से गायब हो जाता है। उसके बाद जो मेन बूढ़ा होता है वो सीधे हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन के पास पहुंच जाता है और कहता है दिलचस्प, तुम सच में काफ़ी ज़्यादा मुझे टैलेंटेड लगते हो, एक मिनट रुको थोड़ा सा मुझे देखने दो तुम्हें। वह हमारे मेन कैरेक्टर्स को देखता है और कहता है तुम्हारे पास तो cultivation करने के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया फिजिक है और तुम तो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड भी लगते हो। वहाँ पर लिंचन बोलता है अरे बूढ़े एल्डर आप कौन है और आखिर मैं हवा में कैसे टंगा हूँ। बूढ़ा भी कहता है सच में तुम्हारी बोन्स और मेरिडियंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है cultivation करने के लिए, रुको थोड़ा सा मुझे एक टेस्ट परफॉर्म करने दो। और वह हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन को एक झूले पर बैठा देता और सीधे ही झूले को इधर उधर झूलाने लगता है। लिंचन बोलता है अरे आप मेरा टेस्ट ले रहे हैं, ये कौन सा टेस्ट है झूले पर झूलाना। वहाँ पर लिंचन कहता है चलो मज़ा तो आ रहा है, झूले पर बहुत ही ज़्यादा टाइम हो गया है। बूढ़ा झूले की स्पीड काफ़ी ज़्यादा तेज कर देता, मतलब ऐसे पूरा गोल गोल घूमने लगता है। लिंचन भी तुरंत झूले को काफ़ी तेज से पकड़ लेता और कहता है बूढ़े जी आप क्या कर रहे हैं, मैं तो आज गया पक्का, आज मेरी हड्डी पसली एकदम अम्मा दादा याद आ जाएंगे। वहां पर बूढ़ा बोलता है अरे तुम चिंता मत करो, झूले को कस के पकड़े रखो, मैं तुम्हारा बस केवल टेस्ट ले रहा हूँ, चिंता मत करो, झूला टूटेगा नहीं और तुम गिरो उरोगे नहीं। बट गाइस यहाँ पर जो झूला होता है ना वो टूट जाता है। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है अरे यार ये झूला टूट गया, आज तो मैं गया, और सीधे पहाड़ी से नीचे गिर जाता है। लेकिन बूढ़ा अपनी पावर्स का यूज़ करते हुए सीधे वहाँ पर लिंचन को फिर से पहाड़ी पर ले लेता है और कहता है सच में तुम काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प हो। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है क्या मैं दिलचस्प हूँ? बूढ़ा बताता हाँ, तुमने cultivation की भी थोड़ी भी प्रैक्टिस नहीं की है, तुम्हारी बॉडी में थोड़ा भी क्यूआई एनर्जी मौजूद नहीं है, लेकिन तुम्हारी फिजिक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है आखिर आप हैं कौन और आखिर ये जगह क्या है? बूढ़ा बोलता है ये जगह क्या है, दरअसल मैं इस जगह पर कितने सालों से हूँ, सौ साल, पाँच सौ साल, हजार साल, अरे सदियाँ हो चुकी यार। मतलब बूढ़ा को इतना ज़्यादा कंफ्यूज होते हुआ देखकर हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है अरे बूढ़े जी मुझे यहाँ से जाने दीजिए, गुंडे मेरे पीछे पड़े हैं तो मुझे उनके पैसों का इंतजाम कर कर उन्हें पैसे वापस देने होंगे। वहाँ पर बूढ़ा बोलता है क्या तुमने पैसे उधार लिए हैं? तो वहाँ पर हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन बोलता नहीं, वो सारे गुंडे मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं, उनके पास कोई अजीब सा मेरे फादर द्वारा साइन किया गया लेटर है, लेकिन मेरे फादर अपने टाइम में एक बहुत ही बड़े कंपनी के मालिक थे, आखिर वो गुंडों से उधार क्यों लेंगे? वो गुंडे ही ज़रूर कुछ ऐसे तिगड़ी उगड़ी कर रहे हैं, मुझे उनसे बदला तो लेना है, लेकिन मैं क्या करूँ? तभी वहाँ पर जो बूढ़ा होता है वह कहता है तुम्हारे टाइम में लगता है पैसे को काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, मैं तुम्हें पैसे तो नहीं दे सकता, लेकिन ये देखो मेरे पास है ये एंटिक चीज़ मौजूद है, इसे तुम अगर मार्केट में बेचते हो तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तुम्हें पैसे मिल सकते हैं, या तुम रख सकते हो। लिंचन भी उस एंटिक चीज़ को देखता है और काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और वह बूढ़े का मतलब एंटिक चीज़ देखकर समझ गया था कि ये बूढ़ा कोई नॉर्मल बंदा नहीं है। वहाँ पर वो मिस्टीरियस जो बूढ़ा होता है वो हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन से बोलता है तुम मेरे डिसाइपल बन सकते हो, अगर तुम मेरे डिसाइपल बन जाते हो तो सच में मैं तुम्हें cultivation सिखा दूंगा और तुम्हारी पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन यह बात सुनकर सोचता है अगर मेरी पावर बढ़ जाती है तो मुझे अपने मदर और फादर को ढूंढने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी, इसलिए वो बूढ़े के सामने झुक जाता है और कहता है एल्डर मैं आपका डिसाइपल बनने के लिए तैयार हूँ। वहाँ पर वो जो एल्डर होता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है ठीक है, आज से तुम मास्टर जुयांग के लास्ट डिसाइपल हो, साथ ही साथ मैं जुयांग सेक्ट का पैट्रियार्क हूँ और तुम आज से जुयांग सेक्ट ज्वाइन कर चुके हो। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है जुयांग सेक्ट, वहाँ पर वो बूढ़ा बताता हाँ आज से तुम जुयांग सेक्ट को ज्वाइन कर चुके हो तो तुम्हें जुयांग सेक्ट के रूल्स को भी फॉलो करना होगा। ध्यान से सुनो, तुम कोई गलत काम नहीं कर सकते, किसी का रेप या कुछ ऐसा काम किया लोगों को परेशान करना, ज़बरदस्ती उनसे क्राइम मतलब जान उनसे मार देना, तुम्हें ऐसा इस दुनिया में कुछ भी नहीं करना है। तो जब तक तुम ये रूल फॉलो करते रहोगे तुम मेरे बढ़िया डिसाइपल रहोगे, लेकिन जिस दिन तुमने ये सारे रूल्स तोड़े उसलिए परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना। साथ ही साथ मैं तुम्हें एक और बात बताना चाहता हूँ, मैं इस जगह पर कैद हूँ।
और मुझे कोई आइडिया नहीं मेरा झुयांग सेक्ट बचा होगा या नहीं। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन पूछता है क्या आप इस जगह पर कैद हैं? वहाँ पर बूढ़ा बताता हाँ तुम इस दुनिया में आने वाले पहले बंदे हो। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है क्या मैं पहला बंदा हूँ? लेकिन आप तो एक बंदे के साथ यानी एक बूढ़े एल्डर के साथ बैठकर चेस खेल रहे थे, जब मैंने आया इस दुनिया में तो मैंने देखा था। वहाँ पर बूढ़ा भी बोलता है दरअसल मैंने अपनी पावर्स का यूज़ करते हुए एक क्लोन बनाया था जिसके साथ मैं चेस खेल रहा था। दरअसल इस दुनिया में मुझे बहुत ही सालों पहले कैद कर दिया गया था और मुझे धोखे से कैद कर दिया गया था। ये जो जगह है वो काफ़ी ज़्यादा अजीब है। इस जगह ने मेरी पावर्स को काफ़ी ज़्यादा सप्रेस कर दिया है, जिसके कारण मैं यहाँ पर अपनी पूरी cultivation पावर्स का यूज़ नहीं कर पा रहा, इस जगह को तोड़कर बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ। और इसीलिए मैंने तुम्हें अपना डिसाइपल बनाया है। तुम काफ़ी ज़्यादा मुझे टैलेंटेड लगे तो इसीलिए मैं तुम्हें cultivation सिखाऊंगा और तुम्हें जब पावरफुल हो जाओगे तो तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी बाहर से इस दुनिया को तोड़ने में। तुम मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगे हो और मेरी पावर इस दुनिया में सप्रेस हो चुकी है। मैं यहाँ पर cultivation भी करता हूँ तो मैं लेवल अप नहीं कर पाता हूँ। वहाँ पर हमारा मेन कैरेक्टर भी सोचता है ये जो एल्डर हैं वह मुझे cultivation सिखाएंगे जिससे मेरी पावर भी बढ़ेगी और मुझे इनकी हेल्प करनी होगी। जब मैं काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाऊंगा तो मैं हेल्प कर दूंगा ना, वैसे भी मेरी पावर बढ़ जाएगी तो मुझे अपने मदर फादर को खोजने में काफ़ी ज़्यादा मतलब आसानी होगी। इसलिए वहाँ पर जो हमारा मेन कैरेक्टर लिन चैन होता है वह एल्डर से बोल देता है ठीक है मैं आपके सारी शर्तों को तैयार हूँ। वहाँ पर वो जो पैट्रिया जुयांग होते वह कहते तो ठीक है आज से मैं तुम्हें क्यू आई रिफाइनिंग की कुछ टेक्निक सिखाऊंगा, इस टेक्निक को प्रैक्टिस करो और मैं तुम्हारी मेरिडियंस को भी ओपन करने में हेल्प करता हूँ, जिससे तुम्हारी cultivation काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ेगी और तुम cultivation वर्ल्ड में अपना एंट्री कर सकते हो। तुम्हें बाहर जाकर बढ़िया से cultivation करना, मेरी सिखाई हुई टेक्निक्स को सीखना है और जब तुम्हें कोई कन्फ्यूजन हो और जब तुम लेवल अप करोगे तो मेरे पास आना, मैं तुम्हें फिर से अपनी टेक्निक्स सिखाऊंगा। उसके बाद जो पैट्रिया जुयांग होते हैं वो हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन की मेरिडियंस ओपन करने में और जुयांग सेक्ट की टेक्निक्स सिखाने लगते हैं। वह cultivation करने के लिए बैठ जाते हैं और लिंचन को भी cultivation करने के लिए बैठ जाते हैं। वो अपनी पावर्स का यूज़ करते हुए एक अजीब सा गोला सीधे हमारे मेन कैरेक्टर जुयान की बॉडी में डालते हैं, जिससे वह जुयान की मेरिडियंस को ओपन करना शुरू कर देते हैं। हमें मेरिडियंस का सीन दिखाया जाता है, मतलब एक अजीब सा यूनिवर्स दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत सारी मतलब ऐसे गोले वोले थे। पैट्रियान जुयांग की सारी एनर्जी उस गोले को ओपन कर रही थी, सारी मेरिडियंस को ओपन कर देती है। उसके बाद हमें कुछ टाइम बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर हमारे मेन कैरेक्टर्स की मेरिडियंस ओपन हो जाती है और वो भी अपनी बॉडी में एक अलग सी पावर महसूस करता है। वहां पर पैट्रिया जुयांग भी बोलते हैं सच में तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल से हो गया, यह प्रोसेस काफ़ी ज़्यादा दर्दनाक होता है, लेकिन तुम काफ़ी ज़्यादा मुझे टैलेंटेड लगे, तुम्हारी मेरिडियंस भी ओपन हो गई। साथ ही साथ मैंने सुना है कि तुम अपने दुनिया में कुछ बंदों से पंगे उंगे भी ले लियो जो गुंडे हैं, तो तुम वहाँ पर अपनी cultivation पावर यूज़ नहीं कर सकते। मतलब यूज़ तो कर सकता है लेकिन गाइस हर के लिए cultivation पावर ये मार रहे हो, cultivation से वो मार रही है, तो जादूगर नहीं लोग इसे समझेंगे। इसलिए वहाँ पर जो पैट्रिया सुयांग होते हैं वो हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन को मार्शल आर्ट टेक्निक सिखाते हैं। यह मार्शल आर्ट टेक्निक से हमारी मेन कैरेक्टर की पावर भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और अपनी cultivation को वह सीधे मार्शल आर्ट टेक्निक के फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकता है, जिससे उसकी लड़ने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। वहाँ जो पैट्रिया सुयांग होते हैं वह हमारी मेन कैरेक्टर को काफ़ी ज़्यादा खतरनाक एक बॉक्सिंग वाली और मार्शल आर्ट टेक्निक सिखा देते हैं। वहाँ पर लिंचन उस मार्शल आर्ट टेक्निक की प्रैक्टिस करने लगता है और उसे भी काफ़ी ज़्यादा मजा आता है। उसकी मेरिडियंस भी अब ओपन हो गई थी, जिसके कारण वो काफ़ी आसानी से वो सारी चीज़ें सीख भी पा रहा होता है। पैट्रिया सुयांग भी बोलते हैं सच में तुम काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हो, तुमने इतने सारे कम समय में ये मार्शल आर्ट टेक्निक को सीख लिया है। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो भी पैट्रिया सुयांग को गाइडेंस के लिए धन्यवाद बोलता है। पैट्रिया सुयांग भी बोलते हैं इस दुनिया में अब ये जो सील है वो कुछ टाइम पर प्रभावी हो जाती है, जिससे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल शॉक वेव्स आती हैं। अगर तुम यहाँ पर रहोगे तो तुम्हारी बॉडी पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा, इसलिए अब तुम यहाँ से जाओ और बाहर बढ़िया से प्रैक्टिस करो और अपना लेवल अप करो, उसके बाद हम फिर से दोबारा मिलेंगे। यह बात बोलते हुए जो पैट्रिया सुयांग होते हैं वो फिर से पोर्टल को ओपन कर देते हैं और कहते हैं ठीक है अब तुम यहाँ से जा सकते हो। वह पोर्टल रास्ते लिंचन को सीधे इस दुनिया से बाहर वो उसकी दुनिया में वापस भेज देते हैं। लिंचन भी अपने उसी कमरे में वापस आ जाता है और वह पैट्रियाच मुझुयांग को धन्यवाद बोलता है कि मास्टर आपने सच में मेरी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर दी। वहाँ पर लिंचन भी सोचता है मैं cultivation करूंगा और अपनी पावर्स को बढ़ाऊंगा। उसके बाद हमें मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर लिंचन काफ़ी ज़्यादा देर समय तक सोता होता है क्योंकि रात में उसने काफ़ी ज़्यादा cultivation वल्टीवेशन किया था। लिंचन फिर से cultivation करने के लिए बैठ जाता है और उसकी बॉडी से एक अलग सी ऊर्जा बाहर निकलने लगती है। जो भी पैट्रिया सुयांग ने उसे टेक्निक सिखाया था उसकी वह प्रैक्टिस करता है और हमें दिखाया जाता है यहाँ पर जो लिंचन की बॉडी पर काफ़ी ज़्यादा ब्लैक ब्लैक कलर के निशान आ जाते हैं। गाइस ब्लैक ब्लैक कलर की अंदर की सारी गंदगी होती है। यहाँ पर लिंचन जैसे जैसे टेक्निक की प्रैक्टिस कर रहा है उसकी बॉडी में जो भी इम्प्योरिटीज़ हैं वो सारी इम्प्योरिटीज़ cultivation के माध्यम से उसकी बॉडी से बाहर आ रहे हैं। इसलिए वहाँ पर लिंचन भी अपनी बॉडी पर इतने सारे कचड़े उचड़े को देखकर कहता है मैंने तो ये सारी चीज़ें केवल कहानियाँ और नॉवेल्स में सुनी थी कि जब आप cultivation करते हैं तो आपकी बॉडी से सारी गंदगी बाहर निकल आ जाती है, लेकिन आज तो ये मेरे साथ रियल में हो रहा है। चलो यार पहले मैं नहा लेता हूँ। उसके बाद वहाँ पर जो लिंचन होता है वो नहा हुआ लेता और उसके हाथ में हमें वही चीज़ देखने को मिलती है जो पैट्रिया जुयांग ने दिया था, ताकि वहाँ पर जो लिंचन है इसे बेचकर पैसे कमा सके। हमारा मेन कैरेक्टर भी सोचता है अब मैं स्ट्रांग बनूंगा और अपनी गर्लफ्रेंड सियाओ को दिखाऊंगा कि उसने मुझे छोड़कर कितनी ज़्यादा बड़ी गलती कर दी है, मैं उसे दिखा कर रहूँगा। उसके बाद वहाँ पर जो लिंचन होता है वो शहर में एंटिक्स दुकान ढूंढने लगता है। वह इधर उधर एंटिक्स की दुकानों पर जा रहा होता है जहाँ पर जितने भी दुकानदार हो रहे होते हैं वही सामान को फेक बता दे रहे होते हैं कि ये सामान तो फेक है, किस कचड़े को लेकर आए हो। हमारा मेन कैरेक्टर फाइनल एक दुकान पर पहुंचता है जो शहर की सबसे बड़ी दुकान होती है, मतलब एंटिक्स की सबसे ज़्यादा बड़ी दुकान होती है। वहाँ पर लिंचन उसमें एंटर करता है, लेकिन दुकानदार वाले उसे उठाकर फेंक देते हैं कि क्या नकली चीज़ बेचने की कोशिश करता। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है नकली है, तुझे क्या लगता है, मतलब ये तू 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 इसकी वैल्यू भी समझता नहीं है। तभी वहाँ पर एक अजीब सा बंदा बैठा होता है जो गन्ना खा रहा होता है और कहता है कैसे हो सर जी, क्या आप एंटिक सामान बेचने की कोशिश करती तो इधर आती, हमारे पास भी एक शॉप है जहां पर तुम चलकर अपनी एंटिक सामान बेच सकती। हमारा मेन कैरेक्टर भी इस आवाज़ को सुनता और पीछे मुड़ता है। वहाँ पर एक अजीब सा बंदा बैठा होता है। वह बंदा भी बोलता है क्या सर जी गन्ना खाती, अगर नहीं खाती तो आप यहाँ पर एंटिक सामान बेचने की कोशिश करती, मैं आपकी एंटिक सामान देख सकती है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, तो क्या आप मेरे स्टोर पर आकर अपनी सामान बेच सकती। हमारा मेन कैरेक्टर भी बोलता है आप कौन है। तो वहाँ पर वो बंदा तुरंत हमारे मेन कैरेक्टर को अपना कार्ड दे देता है और कहता है ये रहा मेरा कार्ड है, इसमें अब मेरी सारी डिटेल्स है, मैं भी एक शॉप ओनर हूँ एंटिक्स चीज़ों का, तो आप आकर अपनी सामान इधर बेच सकती। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है आप ओनर हैं बट आप शकल से तो मुझे ठग लग रहे हैं। गाइस हमारा मेन कैरेक्टर इसे देख कर ठग पहचान रहा होता है। वह बंदा बोलता है अरे नहीं जी, हमारा नाम मास्टर उइया होती, तो क्या आप आ सकती हमारे दुकान पर, हम आपको सामान दिखाती, मैं कितना ज़्यादा अमीर होती। उसके बाद वह अपने शॉप पर ले जाता है। शॉप थोड़ा सा टूटी फूटी थी। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो भी शॉप के अंदर एंटर करता है। शॉप के अंदर सामान तो होता होता नहीं है, इसलिए यहाँ पर लिंचन को शक होता है कि ये बंदा उइया जो अपने आप को बोला कहीं चोर वोर तो नहीं है, इसलिए वहाँ पर वो थोड़ा सा सतर्क हो जाता है। वहाँ पर उइया भी बोलता है बताइए जी आपको क्या बेचना मांगती है, लॉकेट थोड़ा सा हमको दिखाती, बट हमारा मेन कैरेक्टर थोड़ा सा दिखाता है, उसके बाद ढक लेता है। वहाँ पर उइया बोलता है लगता आप मेरे को कम समझ लेती, आप सोचती मेरे पास पैसा नहीं होती, मेरे पास बहुत पैसा होती, रुकिए मैं आपको दिखाती। उसके बाद वह तुरंत दो अजीब से सिक्के निकालता है और सिक्के को ना टेबल पर नचा देता है। वह सिक्के लगातार घूमते रहते हैं तो बंदा की आंखों में एक अजीब सी चमक आ जाता है और कहता है रुकिए जी मैं आपको पैसा दिखाती हूँ। उसके बाद वो अपना कबर्ड खोलता है और वहाँ से बक्सा निकालकर वहाँ पर पैसे रख देता है और कहता है देखिए आपके सामान के बदले में एक लाख बीस हज़ार युआन देती है, तो क्या आपको मंजूर होती है। हमारा मेन कैरेक्टर भी इतने सारे पैसे को देखकर तुरंत खुश हो जाता है, बट उसके ऊपर तीन लाख का उधार था। उसने पहले इस बंदे को कम आंक लिया था, इतने ज़्यादा पैसे सीधे एक ही बार में बंदा दे रहा है। तो वहाँ पर वो उइया भी बोलता है कि आपको यह डील मंजूर होती एक लाख बीस हज़ार में आप अपना ये लॉकेट मेरे को देती। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता हाँ देती देती, डील डन मानती। वहाँ पर वो भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। तभी वहाँ पर जो वो उइया होता है वो बोलता है रुकिए एक मिनट, आपकी ये बॉडी पर ये जो लॉकेट है ये तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती है, क्या आप इसको भी बेचना चाहती? अगर आप इसको बेचती ना तो मैं आपको काफ़ी ज़्यादा पैसा देती। हमारा मेन कैरेक्टर तुरंत उस लॉकेट को छुपा लेता और पीछे चला जाता और कहता नहीं नहीं मेरे को लॉकेट नहीं बेचना, दरअसल ये मेरे मदर और फादर की लास्ट निशानी है तो मैं इसे नहीं बेचना चाहता। वहाँ पर उइया भी बोलता है अच्छा ये आपकी मदर और फादर की लास्ट निशानी होती तो मैं समझती है आपके लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ये रख लीजिए मेरा कार्ड, इस कार्ड पर ना मेरा डिटेल्स है, अगर आपको कुछ भी बेचना होती ना तो मेरे पास वापस आ सकती, मैं काफ़ी ज़्यादा अच्छी कीमत लगाती। उसके बाद जो हमारा मेन कैरेक्टर होता है वो अपने कमरे में आ चुका और रात हो चुका होता है। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन भी सोचता है चलो मैं कल गुंडों से मिलकर उनका पैसा एक लाख वापस कर दूंगा, तीन लाख था उन लोगों ने एक लाख बोला था पहले वापस दे दो तो मैं वापस दे दूंगा। वहाँ पर लिंचन एक बात सोचता है आखिर मेरे फादर और मदर, मेरे फादर मतलब गैस मदर ने फादर आखिर गुंडों से पैसा क्यों लेंगे? ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने किसी अच्छे खासे बंदे से पैसा लिया हो और वही बंदा मेरे फादर और मदर का दुश्मन हो और गायब करवाया हो और वो बंदा भी मुझे टारगेट कर रहा है। रुको, मुझे उन गुंडों से मिलकर ये सारी बातें क्लियर करना होगा। इसके लिए मुझे पहले अपनी पावर्स को टेस्ट करना होगा और भी थोड़ा सा cultivation करके स्ट्रांग बनना होगा ताकि मैं उन गुंडों को पीट पाट सकूँ। इसलिए वहाँ पर जो लिंचन होता है वो cultivation करने के लिए बैठ जाता है। लिंचन कुछ टाइम cultivation करता, फिर वो बॉक्सिंग वाली मार्शल आर्ट टेक्निक की प्रैक्टिस करने लगा जो उसे पैट्रियास झुयांग ने सिखाई थी। वो पैट्रियास झुयांग की मार्शल आर्ट टेक्निक को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया से प्रैक्टिस कर रहा था। उसे अपनी बॉडी में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक पावर महसूस भी हो रही थी। और हमें मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है। हमारे मेन कैरेक्टर लिंजन ने वहाँ पर एक मशीन को बुलाया था। नहीं गैस आपने बहुत सारे मशीन देखे होंगे जिसमें मुक्के मारे तो उसका कितना पंच का पावर है वो बताता है। तो यहाँ पर हमारी मेन कैरेक्टर ने वही मशीन बनाई होती है, मतलब मंगाई होती है। वहाँ पर हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन बोलता है चलो अपनी पावर की टेस्टिंग करते हैं। वहाँ पर लिंचन तुरंत अपने पंचेस को उठाता है और काफ़ी खतरनाक पंचेस सीधे ही उस मशीन पर दे मारता और काफ़ी बड़ा वहाँ पर एक नंबर आता, मतलब हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन ने दो पंचेस मारे थे और दो पंचेस मारने के बाद वहां पर नंबर आया था लमसम एक सौ इकसठ, यानी दो पंचों में एक सौ इकसठ की पावर थी। एक एक मुक्का किसी को मार दे उतने में तो वो ढह जाएगा। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन भी बोलता है चलो अब और भी cultivation और पावर बढ़ाते हैं ताकि मेरी और भी पावर बढ़ जाए, तब तो मज़ा ही आ जाएगा। इसलिए वो पुशअप करने लगता है, एक्सरसाइज करने लगता है, cultivation करने लगता है, जो भी हो वहाँ पर लिंचन काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है और फिर वहाँ पर लिंचन अपने पंचेस को जाकर मारता है। इस बार उसके पंच में एक पंच में ना केवल एक सौ सत्तर किलो था, मतलब एक पंच ऐसे मार रहा था, एक सौ सत्तर किलो गाइस बहुत ही ज़्यादा डेंजर होता है। एक पंच किसी को मार देगा उतने में ही उसकी हड्डियाँ पसलियाँ टूट जाएंगी। तो आप समझ सकते हैं हमारे मेन कैरेक्टर के दोनों हाथों में कितनी ज़्यादा पावर थी, एक सौ सत्तर और एक सौ अस्सी हो जाता। हमारा मेन कैरेक्टर भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता और कहता है मैं तो सुपर ह्यूमन बन गया, एक को पीटूंगा ना तो पीट पाट कर रंग उदा, एथलीट्स में जाऊंगा तो मैं गोल्ड मेडल भी लेकर आ सकता हूँ, मैं तो किसी प्रोफेशनल एथलीट से भी बहुत ही ज़्यादा डेंजर हो चुका हूँ। अब आने दो उन गुंडों को, पीट पाट कर सीधा कर दूंगा और आखिर पता लगाऊंगा उनसे ये सब करने को किसने बोला है। आ जाओ गुंडो, अब तुम्हारी खैर नहीं। उसके बाद गाइस हमें यहाँ से सीन शिफ्ट की अर्जी आ जाता है और हमें लिंचन को दिखाया जाता है जो उन गुंडों से मिलने के लिए आ चुका होता है और टाइम पर आ चुका होता है। वहाँ पर जो गुंडे होते हैं वो भी आ जाते हैं और कहते हैं ओहो बच्चे तू आखिर आ ही गया, तू तो बहुत ही ज़्यादा पहले आ चुका है, चल बता तू पैसे लेकर आया है ना। वहाँ पर हमारा जो मेन कैरेक्टर लिंचन होता है वो भी उन गुंडों की तरफ देख कर कहता हाँ मैं सारे पैसे लेकर आया हूँ। तो वहाँ पर गुंडा भी बोलता है तो ठीक है जाओ पैसे चेक करो। वहाँ पर एक बंदा आगे बढ़ता है बैग को लेने के लिए, बट हमारा मेन कैरेक्टर बैग नहीं देता और कहता है रुको रुको मैं एक बात पूछना चाहता हूँ, पहले वो बात पूछ लूँ उसके बाद ही मैं तुम्हें पैसे दूंगा। गुंडा भी कहता है कौन सी बात है, क्या तू यहाँ पर कोई चालाकी करना चाहता है, तू जानता है ना अगर तू पैसे नहीं देगा तो हम तुझे पीट कर रख देंगे, चल अब तुझे जो भी बात पूछना है ना चुपचाप जल्दी से पूछ ले। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन भी पूछता है जो मेरा फादर है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा बिजनेसमैन था, आखिर तुम जैसे गुंडों से वो पैसे कैसे लेगा और कॉन्ट्रैक्ट वो नोट्स आखिर वो नोट्स क्यों लिखेगा। तो मैं केवल इतना चाहता हूँ कि आखिर तुम लोग को किसने भेजा है उसका नाम बता दो, मैं जानता हूँ तुम लोग को किसी ने हायर किया होगा। वहाँ पर उनका लीडर भी हंसने लगता है और कहता है सच में तू काफ़ी ज़्यादा दिमागदार निकला, हमें लगा तू काफ़ी ज़्यादा बेवकूफ़ है, लेकिन तूने सही गेस किया, हमें किसी ने हायर किया ताकि हम वसूली कर सके। हमारा मेन कैरेक्टर बोलता है तो ठीक है उसका नाम बताओ। तो वहाँ पर गुंडा भी कहता है नहीं हम उसका नाम नहीं बता सकते, हम जिसकी भी वसूली करते हैं उसका नाम नहीं बताते, और स्पेशली तुम्हारे केस में तो सख्त कहा गया है नाम नहीं बताने को। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन ये बात सुनता और कहता है तो ठीक है अगर तुम नाम नहीं बताओगे तो मैं पैसे भी नहीं दूंगा। यह बात सुनकर उन गुंडों को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। उनका लीडर बोलता है लगता है तू मरना चाहता है, चल अगर तू पैसे नहीं देगा तो हम तुझसे पीट पीट कर सारे पैसे छीन लेंगे। वो अपने बंदे को आगे भेजता है, वो बंदा भी होता है देख रहे मेरे डोले सोले, आज मैं तुझे दिखाऊंगा मेरी पावर क्या, तोड़ ताड़ कर तुझे रख दूंगा। उसके बाद वो जो गुंडा होता है वो भी अपने पंचेस का यूज करते हुए सीधे हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाता है। उनका लीडर भी बोलता है जाओ इसको थोड़ा सा सबक सिखाओ। बगल वाला बंदा भी बोलता है लगता है ये बंदा आज पीटेगा, कितना ज़्यादा ये हरामी बंदा है। उसके बाद वो जो गुंडा होता है वो अपने पंचेस का यूज करते हुए सीधे हमारे मेन कैरेक्टर के मुंह पर पंच मारने वाला होता है और कहता आज तू गया बेटा। बट हमारा मेन कैरेक्टर एक लात मारता है, मतलब उस गुंडे को एक के लात मारता है, उतने में वो हवा जहाज की तरह गोल गोल घूमता हुआ सीधे जाकर दूर गिरता है और सीधे वहां पर पेड़ से टकराता है और एक ही किक में नॉकआउट हो जाता है। मतलब काफ़ी ज़्यादा उसे दर्द होता है और कहता है अरे बाप रे कितना ज़्यादा पावरफुल अटैक था। इधर जो गुंडे का लीडर है उसका जो बंदा होता है वह कहता है ये ये कैसे हो सकता है, इसने हमारे बंदे को केवल एक ही अटैक में उड़ा दिया। धूम तना धूम तना, एकदम सारे लोग एकदम शौक चुके होते हैं। वो जो गुंडे का दूसरा साथी होता है वो तो डर कर भाग जाता है। लीडर बोलता है क्या डर कर भाग रहा है, आओ मिलकर अटैक करते हैं, लेकिन वो बंदा भाग जाता है। लीडर भी काफ़ी ज़्यादा हमारे मेन कैरेक्टर की पावर देखकर शौक था। फिर हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन उस गुंडे के बॉस से पूछता है देख भाई मैं तुझसे पंखे उंखे नहीं लेना चाहता, नहीं चाहता मैं तुझे पीट पाट कर सीधा कर दूं, तो चुपचाप से अपने बॉस का नाम बता दे जिसने तुझे भेजा है, वरना तू परिणाम भुगतने के लिए तैयार हो जा, बहुत ही ज़्यादा तुझे पीटूंगा, पीट पीट करना तेरा वो हालत कर दूंगा। वह गुंडा भी कहता है तू मुझे पीटेगा, लगता है तू मेरे को हल्के में ले रहा है। वह तुरंत अपने पास से चाकू निकाल लेता है और कहता है चाकू से अटैक करूंगा। उसके बाद वह सीधे हमारे मेन कैरेक्टर पर चाकू से अटैक करता है, लेकिन वहां पर जो लिंचन होता है उसे एक लात मारता है, मतलब उसके चाकू के अटैक को डॉच करता है और उसके पेट पर भी एक लात मारता है, वो भी जाकर उठता है, वो दूर गिरता और कहता है अरे बाप रे कितना ज़्यादा भयानक अटैक था। हमारा मेन कैरेक्टर तुरंत उसका चाकू उठा लेता और कहता है हाँ अब बताएगा या नहीं। वहाँ पर गुंडा काफ़ी ज़्यादा डर जाता है, उसे ये लगता है कि हमारा मेन कैरेक्टर उसे जान से मारने वाला है, इसलिए वह कहता है अरे भाई चाकू से मत मार मत मार, ये तो एक क्राइम है और तू इतना ज़्यादा अच्छा लड़का होकर क्राइम के पाथ पर जाना चाहता है, चल तुझे उस बंदे का नाम चाहिए ना, मैं बताता हूँ जिसने मुझे हायर किया था ना, उसका नाम जियांगडो मार्शल एकेडमी मास्टर चैन है। उसी ने मुझसे कहा था कि जाओ ये नोट्स दिखाओ और तुमसे पैसे लेकर आओ, और मैं मेरा बस इसमें कोई भी गलती नहीं, तो मैं तो बस अपना काम कर रहा था, वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया पैसे देने वाला था। हमारा मेन कैरेक्टर भी सुनता है जियांगडो मार्शल आर्ट एकेडमी का मास्टर चैन ये बंदे के बारे में बहुत ही ज़्यादा फेमस है, मतलब पूरे सिटी में सबसे ज़्यादा खतरनाक इसी का स्कूल है और ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल एक मार्शल आर्ट टीचर भी है। हमारा मेन कैरेक्टर गुंडे से भी बोलता है तो चलो उस मास्टर चैन का जहाँ पर स्कूल है वहाँ पर लेकर जाओ। गाइस ये मास्टर चैन ना काफ़ी ज़्यादा कुछ टाइम से फेमस था। साथ ही साथ हमारा मेन कैरेक्टर सोच रहा था क्या इसी बंदे ने हमारे मेन कैरेक्टर के फादर और मदर को किडनैप करवाया है। वहाँ पर वो गुंडा भी बोलता है ठीक है ठीक है मैं वहाँ पर आपको लेकर चलता हूँ। उसके बाद जो गुंडा होता है वो हमारे मेन कैरेक्टर लिंगचन को जियांगडो मार्शल आर्ट स्कूल पर लेकर आ जाता है। हमारा मेन कैरेक्टर भी ऊपर के बोर्ड को देखता है और कहता है यही है जियांगडो मार्शल आर्ट एकेडमी। तभी वहाँ पर एक बूढ़ा आ जाता है। हमारा मेन कैरेक्टर भी सोचता है क्या यही जियांगडो मार्शल आर्ट एकेडमी का मास्टर चेन है। वहाँ पर वो बूढ़ा भी हमारे मेन कैरेक्टर को देख कर कहता है तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम तो हमारे जियांगडो मार्शल आर्ट एकेडमी के स्टूडेंट नहीं लगते। हमारा मेन कैरेक्टर भी कहता हाँ मैं यहाँ का स्टूडेंट नहीं हूँ, बल्कि मुझसे मुझे मास्टर चैन से मिलना है। मास्टर चैन ने मुझे कुछ पैसे उधार दिए थे तो मुझे वो सारे पैसे उन्हें चुकाने हैं। वहाँ पर वो बूढ़ा हमारे मेन कैरेक्टर की बात सुनकर हंसने लगता और कहता क्या तुम सच में मास्टर चैन से मिलना चाहते हो? इस आइडिया को बहुत पहले बहुत सारे लोगों ने अपनाया था। हमारे मास्टर चैन इस टाइम काफ़ी ज़्यादा बिजी है, वह तुम लोग से नहीं मिलते, चुपचाप यहाँ से निकल जाओ, पैसे दिखाओगे तो हमारे मास्टर चैन जैसे तुमसे मिल लेंगे। ऐसे मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है। तभी वहाँ से दरवाज़ा खुलता है और एक लड़की बाहर आती है और कहती है तुम्हारा नाम लिंचेन है ना, मास्टर चैन तुम्हें बुला रहे हैं, तो मार्शल आर्ट एकेडमी के अंदर आओ। हमारा मेन कैरेक्टर भी ये सारे नज़ारे को देखकर शौक था। उसके बाद वह डिसाइड करता है चलो मार्शल आर्ट एकेडमी के अंदर चलते हैं। उसके बाद जो लिंचन होता है वो मार्शल आर्ट एकेडमी के अंदर आ जाता है। मार्शल आर्ट एकेडमी के अंदर बहुत सारे लोग अपनी ट्रेनिंग कर रहे थे। हमारा लिंचन भी आसपास के इंस्ट्रूमेंट्स को देखता है, काफ़ी ज़्यादा पावरफुल लोहे लोहे के बने हुए थे, कुछ अच्छे खासे इंस्ट्रूमेंट थे। हमें वहाँ पर एक बंदे को दिखाया जाता है। गाइस यही होता है मास्टर चेन। मास्टर चेन हमारे मेन कैरेक्टर लिंग चैन के पास आता है और कहता है तुम ही हो लिंचन। हमारा मेन कैरेक्टर भी बोलता हाँ मैं ही हूँ लिंचन। वहाँ पर मास्टर चेन हमारे लिंचन को देख कर कहता है सच में तुम तो काफ़ी ज़्यादा मुझे पावरफुल भी लग रहे हो, साथ ही साथ तुम तो काफ़ी ज़्यादा हैंडसम भी हो, अपने फादर से भी ज़्यादा हैंडसम लग रहे हो। हमारा मेन कैरेक्टर इस बंदे की बातें सुनता और सबसे ज़्यादा शौक तो इस बात से था, ये जो मास्टर चैन था उसके अंकल लिन जैसा लगता था। गाइस ये अंकल लिन कौन है इसके बारे में हमें आगे के एपिसोड्स में पता चलेगा। यहाँ पर ये जो लिंचन था वो भी ये शौक शौक करता कि ये बंदा यानी मास्टर चैन उसके फादर को कैसे जानता था। साथ ही साथ इस बंदे ने भी कहा कि तुम तो अपने फादर से भी ज़्यादा हैंडसम हो। वहाँ पर मास्टर चैन बोलता है मैं जानता हूँ तुम यहाँ पर किस लिए आए हो, तुम अपने फादर के बारे में साथ ही साथ उस लेटर के बारे में जानने के लिए आए हो ना। हमारा मेन कैरेक्टर भी बोलता हाँ, क्या आप मेरे फादर को जानते हैं? देखिए मैं आपके सारे उधार के पैसे भी वापस लेकर आया हूँ, क्या आप मुझे उनके बारे में बता सकते हैं आखिर वो लेटर कैसा है और आखिर मेरे फादर आपसे उधार क्यों लेंगे? और उधार लेना होता तो कोई काफ़ी ज़्यादा बड़ी अमाउंट लेते, एक लाख मतलब तीन लाख कौन लेता है? मेरे फादर तो दस मिलियन कंपनी के मालिक थे, दस बिलियन गाइस। तो वहाँ पर मास्टर चैन बोलता है तुम्हारा क्वेश्चन अच्छा है लेकिन मैं इसका जवाब नहीं दे सकता। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन बोलता है मैं मैं आपके पैसे वापस लौटा रहा हूँ ना, तो आप मुझे जवाब क्यों नहीं दे सकते? मास्टर चैन बोलता है ठीक है मैं जवाब तो दे सकता हूँ लेकिन तुम्हें एक कंडीशन पूरी करनी होगी। देखो यहाँ पर तुमने मेरे बंदे की काफ़ी ज़्यादा पिटाई कर दी है, लगता है तुम्हारी पावर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो देखो हम यहाँ पर एक बैटल लड़ेंगे, अगर तुम मुझे उसमें हरा देते हो तो मैं तुम्हें सारी सच्चाई बता दूंगा, क्या तुम इस शर्त से मंजूर हो? मतलब गाइस ये फाइट के लिए चैलेंज कर रहा होता है। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन भी इसकी बातों को सुनता है और कहता है यहाँ पर मास्टर चैन मुझे फाइट के लिए चैलेंज कर रहा है, यहाँ पर ये एक मार्शल आर्टिस्ट है, यानी ये अपनी प्रॉमिस का काफ़ी ज़्यादा पक्का होगा। तो वहाँ पर जो लिंचन होता है वो सारी बातें सोचता सोचता है, फिर वो मास्टर चैन से भी बोलता है ठीक है मैं आपकी बातों से सहमत हूँ, मैं आपको चैलेंज को एक्सेप्ट करता हूँ, बताइए कब फाइट करना है। तो वहाँ पर मास्टर चैन बोलता है अभी अभी नहीं, जाओ दस दिनों तक अपनी प्रैक्टिस करो और बढ़िया से अपनी पावर बढ़ाओ, फिर दस दिन बाद हम जियांगडो मार्शल आर्ट एकेडमी के मार्शल हॉल में फाइट करेंगे। हमारा मेन कैरेक्टर मास्टर चैन की बातों को सुनता और कहता है मास्टर चैन दस दिनों तक वेट करने की क्या ज़रूरत है, मैं अभी आपसे फाइट कर सकता हूँ, अभी चलिए फाइट्स कर लेते हैं। मास्टर चैन हंसने लगता है और कहता है सच में तुम्हें क्या लगता है कि तुम इतनी आसानी से मुझे हरा सकते हो, तुम मुझे हल्के में ले रहे हो, चलो मैं तुम्हें पहले अपनी पावर शो करता हूँ। मास्टर चैन वहाँ पर एक सैंड बैग के सामने जाता, गाइस सैंड बैग भी काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी का था। मास्टर चैन बोलता है अपनी आंखें ध्यान से खोलकर इस चीज़ को देखो। मास्टर चैन अपने एक ऐसे थोड़ा सा मुक्का ना सीधे सैंड बैग पर मारता मारता नहीं बस ऐसे टच करता है और इतना बड़ा शॉक वेव निकलता है, साथ ही साथ काफ़ी तेज़ आवाज़ होती है और उसमें पूरा सैंड बैग are पार होता है। मतलब मास्टर चैन ने सैंड बैग को केवल छुआ ही था, उतने में उसने सैंड बैग को पूरा छेद कर दिया, फाड़ उड़ दिया था। इस नज़ारे को देखकर हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन भी काफ़ी ज़्यादा शौक था, क्योंकि ये कोई नॉर्मल कल्टीवेटर कर ही नहीं सकता था। यहाँ तक कि हमारे लिंचन के पास भी काफ़ी ज़्यादा पावर थी, एक सौ अस्सी किलो की, लेकिन वो भी सैंड बैग पर इस तरह से मारे ना तो सैंड बैग को फाड़ सकता है, लेकिन जिस तरह से मास्टर चैन ने केवल छू कर ही उस पूरे सैंड बैग को आर पार कर दिया था, मतलब फाड़ ओड़ दिया था एकदम, ऐसा तो लिंचन भी नहीं कर सकता था। वहाँ पर मास्टर चैन भी बोलता है देखो मैं कोई अन्याय नहीं करना चाहता, जाओ दस दिनों तक अपनी पावर बढ़ाओ, ये मत सोचना कि मैं तुम पर कोई अन्याय कर रहा हूँ, तुम और टाइम लेना चाहते हो तो ले सकते हो। ये मतलब ये नहीं कहें कि लोग ये देखो इतना ज़्यादा बड़ा मास्टर होकर एक छोटे बच्चे से फाइट कर रहा है, इसीलिए मैं तुम्हें दस दिन का टाइम देना चाहता हूँ, क्या तुम्हें और टाइम चाहिए? हमारा लिंचन भी बोलता है नहीं मास्टर चैन, मैं आपकी बातें समझ गया, दस दिन बाद मार्शल आर्ट हॉल में हम और आप फाइट करेंगे। यहाँ पर लिंचन समझ गया होता है मास्टर चैन की पावर काफ़ी ज़्यादा है, अगर वह चाहे तो मुझे हरा सकते हैं, इसलिए मुझे अपनी पावर्स को बढ़ाना होगा और भी ज़्यादा cultivation करना होगा।
वहाँ पर जो लिंचन होता है वह तुरंत ही मार्शल आर्ट हॉल से बाहर निकल जाता है और फिर वह मास्टर चैन के मूव को याद करता है, किस तरह से मास्टर चैन ने केवल अपना एक मतलब एक पंच ऐसे थोड़ा सा ऐसे झटका दिया था, पूरे सैंड बैग पर कितना बड़ा शॉक वेव निकला था और उतने में ही पूरा सैंड बैग are पार हो गया था केवल टच करने से ही। यहाँ पर जो लिंचन होता है वो भी कहता है मास्टर चैन कितने भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, मुझे भी अपनी पावर्स बढ़ाना है और पावर्स को बढ़ाने के लिए मुझे कल्टिवेट करना होगा और भी ज़्यादा मार्शल आर्ट टेक्निक में आगे बढ़ना होगा और अपना लेवल अप करना होगा। इसके लिए मुझे और भी ज़्यादा तैयारियां करनी होगी, इसलिए और भी ज़्यादा मेहनत करूँगा। और गाइस क्या मास्टर चैन को हमारा मेन कैरेक्टर हरा पाएगा या नहीं, ये सब जानने के लिए आपको नेक्स्ट एपिसोड का वेट करना पड़ेगा। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। इसका नेक्स्ट एपिसोड जल्दी चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा। और अगर आप ज़्यादा समय बाद देख रहे हैं, मतलब दस पंद्रह दिन या और भी ज़्यादा समय, तो आपका नेक्स्ट एपिसोड पहले से अपलोड हो चुका होगा। डेली इस anime series के लमसम दो से तीन एपिसोड्स अपलोड हो जाएंगे चैनल पर। तो वीडियो पसंद आए हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, bye bye. Next episode में डालने की कोशिश करूँगा। Thank you. तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा सर्चिंग फॉर इमोर्टल्स एपिसोड ग्यारह को। तो गाइस अगर आपने हमारे पिछले किसी भी एपिसोड को मिस कर दिया ना, तो एक बार चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चेकआउट जरूर करें। मैंने इस सीरीज़ का एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दिया है। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन को दिखाया जाता है। लिंचन सोचता है कि वहाँ पर जो मास्टर चैंग डाओ है वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक एक मार्शल आर्टिस्ट है, उनको हराने के लिए इसके मास्टर ने जो टेक्निक सिखाई है उस टेक्निक के सेकंड लेवल पर जाना होगा। और गाइस पैट्रियास ऊसुआंग ने ना सिल्वर फिस्ट टेक्निक सिखाई थी और इस टाइम हमारा main character Lin Chen silver fist technique के लेवल फर्स्ट पर है। टोटल छह लेवल्स हैं। यहाँ पर जो हमारा मेन कैरेक्टर होता है वो घर पर जाने के बाद cultivation करना और silver fist martial art technique के लेवल सेकंड को ब्रेक थ्रू करने की कोशिश करने लगता है। वह लगातार प्रैक्टिस करता है, केवल कि उसके पास केवल अभी दस दिन थे। दस दिनों के अंदर ही उसे किसी भी हालत में सिल्वर फिस्ट टेक्निक के सेकंड लेवल को अचीव करना था। ये इम्पॉसिबल तो ज़रूर है, लेकिन अगर यहाँ पर लिंचन ऐसा नहीं कर पाता है तो वह मास्टर चैंग डाओ के साथ थोड़ा भी नहीं लड़ पाएगा, क्योंकि मास्टर चैंग डाओ एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मार्शल आर्टिस्ट है। अगर यहाँ पर लिंचन को उन्हें हराना है तो लिंचन को काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी होगी। लिंचन लगातार प्रैक्टिस करता है और उसे रियलाइज़ होता है कि उसे थोड़ी सी गाइडेंस की ज़रूरत है, क्योंकि वह किसी भी हालत में वह silver fist martial art technique के लेवल सेकंड को ब्रेक थ्रू नहीं कर सकता। इसलिए वह सीधे अपने मास्टर के पास चला जाता है और कहता है, मास्टर मुझे थोड़ी सी आपकी गाइडेंस की ज़रूरत है।
क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे सिल्वर फिस्ट मार्शल आर्ट technique के सेकंड लेवल को तक पहुंचने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, आपकी थोड़ी सी गाइडेंस भी चाहिए। मास्टर भी कहते हैं ठीक है तुम अंदर आ सकते हो। उसके बाद वहाँ पर जो मास्टर उसुआंग होते हैं वो फिर से पोर्टल्स को ओपन करते हैं और लिंचन को फिर से अपने वर्ल्ड में बुला लेते हैं। वहाँ पर लिंचन सीधे पोर्टल रास्ते जाता है और सीधे पेट्रियस उसुआंग, जिन्हें हम मास्टर उसुआंग बोलेंगे, उनके सामने चला जाता है। मास्टर उसुआंग भी लिंचन को देखते हैं और कहते हैं सच में तुम काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड निकले, केवल कुछ ही दिनों में तुमने silver fist martial art technique के लेवल फर्स्ट को एडवांस तक मास्टर कर लिया है, थोड़ा सा मुझे इसका प्रोग्रेस भी दिखाओ। वहाँ पर लिंचन कहता है ठीक है मास्टर। उसके बाद जो लिंचन होता है वह सिल्वर फिस्ट मार्शल आर्ट technique की फर्स्ट फॉर्म को समन करता है और फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हुए पेड़ पर अटैक करता है। लिंचन ने दूर से ही अटैक किया था, लेकिन वहां पर जो पत्ती लगी हुई थी वह उसके अटैक से टूट जाती है, मतलब ऐसे पत्ता था पूरा एकदम टूट टाट जाता है। वहां पर मास्टर उसुआंग भी बोलते हैं काफ़ी अच्छा तुम्हारी प्रोग्रेस है, वैसे तुम्हारी हालत देखकर लग रहा है कि तुमने पहले चोरों वाला प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया, फिर तुम किसी और प्रॉब्लम में फंस गए हो, तो क्या तुम मुझे वो प्रॉब्लम बताओगे? तो वहाँ पर लिंचन बोलता हाँ मास्टर, दरअसल मैं अपने फादर और मदर का थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन करते हुए मास्टर चैंगडाओ के पास पहुँचा और मास्टर चैंगडाओ एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्टिस्ट है। मुझे पता चला कि मेरे मदर और फादर के गायब होने के बारे में वो कुछ जानते हैं, तो मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि पहले तुम मुझे हराना होगा, और मैं उन्होंने अपनी पावर दिखाई, उन्होंने केवल ऐसे पंचिंग बैग को छुआ और पंचिंग बैग को फाड़ कर रख दिया। और मुझे ऐसा लगता है कि जब तक मैं silver fist martial art technique के सेकंड लेवल को अचीव नहीं कर लेता तब तक मैं उनसे बढ़िया से फाइट्स भी नहीं कर सकता। मास्टर चैंगडाओ मुझे बहुत ही आसानी से हरा सकते हैं। वहाँ पर पेट्रियस उसुआंग भी बोलते हैं अच्छा तुम्हारे पास कितना टाइम है? वहाँ पर लिंचन बोलता है मास्टर मेरे पास केवल अब पाँच छः दिनों का टाइम है, मैंने कुछ दिनों तक प्रैक्टिस प्रैक्टिस किया है। तो वहाँ पर जो पेट्रियस उसुआंग होते हैं वह कहते हैं देखो लिंचन तुम्हारे पास काफ़ी ज़्यादा कम समय है, तुम्हारी क्षमताएं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन तुम्हें सिल्वर फिश मार्शल आर्ट technique के सेकंड लेवल तक पहुंचने में कम से कम तुम्हें बीस से तीस दिन लग सकते हैं। उससे कम दिनों में तुम silver fish martial art technique के सेकंड लेवल तक नहीं पहुंच सके, लेकिन मैं तुम्हें कुछ प्रिस्क्रिप्शन देता हूं, ये मेडिसिन्स और हर्ब्स लाओ और इसका काढ़ा बनाकर पियो और इसको पीने के बाद cultivation करो, और यहाँ पर तुम्हें काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अगर तुम ये प्रिस्क्रिप्शन फॉलो करते हो तो हो सकता है कि तुम पाँच से छः दिनों के अंदर silver fist martial art technique के सेकेंड लेवल तक पहुँच जाओ। वहाँ पर लिंचन भी बोलते हैं thank you master, क्या आप मुझे प्रिस्क्रिप्शन बता सकते हैं? वहाँ पर पेट्रिया सुसुआंग भी बोलते हैं हाँ ये मेडिसिन उतनी भी ज़्यादा रेयर नहीं है, तुम आसानी से पा सकते हो। उसके बाद वहाँ पर जो पेट्रिया सुसुआंग होते हैं वह लिंचन को सारी प्रिस्क्रिप्शन और कैसे कैसे बनता है ये सारी चीज़ें वहाँ पर बता देते हैं। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है thank you master, आपने हमारी काफ़ी ज़्यादा मदद कर दी। वहाँ पर उसुआंग भी बोलते हैं देखो लिंचन, इस मेडिसिन के केस में तुम्हें एक बात बहुत ही ज़्यादा ध्यान देनी होगी, तुम जब भी ये काढ़ा पियो तब सूर्योदय ना हुआ हो, मतलब सूर्योदय के पहले जब सूरज की पहली किरण पड़ती है ना, उससे पहले तुम्हें काढ़ा पीना होगा। और सूर्य सूर्य की जब पहली किरण पड़ती है तभी तुम्हें cultivation करना है, तब ये मेडिसिन तुम्हारी बॉडी पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होगी और तुम्हारी स्पिरिचुअल पावर को भी काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ाएगी। लेकिन अगर तुम दिन में कभी भी इसे पी लेते हो और सूर्योदय की पहली किरण वो समय नहीं होता है तो तुम्हारी बॉडी पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट पड़ सकते हैं, तुम्हें काफ़ी ज़्यादा बुरे परिणाम देखने को मिल सकते हैं। तो मेरी बातों का ध्यान रखना। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है ठीक है मास्टर, मैं आपकी बातों का ध्यान रखूँगा। तभी वहाँ पर लिंचन को फील होता है जो आसपास की सील है वह उस पर दबाव डाली है, थोड़ा सा जैसे दबाव स्टार्ट हुआ है और लिंचन की मतलब ऐसा लग रहा है जैसे उसका पूरा शरीर फट जाएगा। लिंचन को एहसास होता है कि आखिर उसके मास्टर कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है जो सील के इतने ज़्यादा भयानक प्रेशर को भी झेल पा रहे हैं। वहाँ पर लिंचन विदा लेता है और तुरंत उस जगह से बाहर आ जाता है और कहता है क्या ही प्रेशर तैयार, मतलब जैसे थोड़ा सेकंड और रुक जाता ना तो मेरा सर ही फट जाता। मास्टर मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं आप मैं आपको इस सील से वापस एक दिन निकाल कर रहूँगा। उसके बाद जो लिंचन होता है वो काढ़ा उड़ा बना लेता है। काढ़ा गाइस एकदम काला काला कलर का था, मतलब पीने का मन नहीं कर रहा था लिंचन का। लेकिन लिंचन कहता है यार चलो मास्टर चैंग डाओ से लड़ना है तो ये सब करना ही पड़ेगा। एकदम पी जाता है, एकदम हिम्मत कर कर पी जाता है और जैसे पीता ना उसे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, मतलब अंदर से अच्छा लगता है, जैसे दिल अच्छा कर रहा था लेकिन पेट एकदम जैसे बेकार बोल रहा था। लिंचन भी बोलता है कितना ज़्यादा अजीब ये काढ़ा था। फिर वहाँ पर सूर्योदय हो जाता है और सूरज की पहली किरण जैसे पड़ती है वो तुरंत cultivation करना स्टार्ट कर देता है। उसकी बॉडी से काफ़ी ज़्यादा भयानक आभा आभा रिलीज होने लगते हैं। लिंचन कहता है ये सच में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है, ऐसा लग रहा है कि मैं लमसम एक महीने से लगातार cultivation ही कर रहा हूँ, मुझे अपनी पावर्स पर फोकस करना होगा। उसके बाद वहाँ पर जो लिंचन होता है वह silver fish martial art technique के सेकंड लेवल को ब्रेक थ्रू करने के लिए उसकी प्रैक्टिस करना शुरू कर देता है। उसके बाद गाइस हमें यहाँ सीन शिफ्ट किया जाता है और दस दिन बाद का सीन दिखाया जाता है। लिंचन अपने आप को शीशे में देखता है और कहता है फाइनली मैंने silver fish martial art technique के सेकंड लेवल को ब्रेक थ्रू कर दिया। आज आज वही दिन है जहां पर मैं मास्टर चैंग डाओ के साथ फाइट करूंगा। तो चलो मास्टर चैंग डाओ से फाइट करने के लिए मार्शल आर्ट हॉल की तरफ चलते हैं। उसके बाद वहाँ पर जो लिंचन होता है वो मार्शल आर्ट हॉल में पहुँच जाता है, जहाँ पर वही उसकी लड़की स्वागत करती है और कहती है मिस्टर लिंचन चलिए आइए हॉल के अंदर चलिए। उसके बाद गाइस जैसे लिंचन हॉल के अंदर दे जाता है वो पूरा काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है, क्योंकि चारों तरफ कैमरे वैमरे लगे हुए थे और काफ़ी ज़्यादा सीट्स भी लगाई दी गई थी और बहुत सारे डिसाइपल्स और लोग भी यहाँ पर थे। लिंचन यह देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। तभी वहां पर मास्टर चैंग डाओ का मैनेजर आ जाता है और कहता है मिस्टर लिंचन आज आप लड़ने के लिए तैयार तो है ना? वहाँ पर लिंचन पूछता हाँ मैं लड़ने के लिए तैयार हूँ, लेकिन यहाँ पर इतने सारे कैमरे क्यों लगे हुए हैं? तो वहाँ पर मैनेजर बताता है अरे कैमरे क्यों लगे हुए हैं, यहाँ पर बहुत सारे रिपोर्टर्स भी आएंगे, समझिए पूरी फाइट्स को ना लाइव किया जाएगा, हर जगह लाइव किया जाएगा। लिंचन बोलता हर जगह लाइव किया जाएगा। वहाँ पर लिंचन सोचता है चलो यहाँ पर ये फाइट लाइव होगी तो हो सकता है कि मेरी फाइट से और मास्टर चैंगडाओ की फाइट है यहाँ पर मेरे मदर और फादर भी देखें तो शायद मेरे मदर और फादर का मुझे क्लू मिल जाए, बट यहाँ पर लाइव भी चलेगा तो मैं काफ़ी ज़्यादा फेमस हो जाऊंगा, थोड़ा सा पैसे वैसे मैं अभी कमा लूँगा। उसके बाद गाइस हमें यहाँ सीन शिफ्ट किया जाता है और हमें फाइट्स के बाहर एक अजीब से कमरे में दिखाया जाता है जहाँ पर बहुत सारे कंप्यूटर्स है, मतलब फाइटिंग हॉल पर चारों तरफ जो कैमरे लगे होते हैं ना वहाँ पर बहुत सारे सेंसर्स भी थे और इन सभी सेंसर्स को एक बंदा फाइट को एकदम ऑब्जर्व भी कर रहे थे।
साथ ही साथ बहुत सारे साइंटिस्ट इस नग।
और वहीं पर हमें एक बिजनेसमैन को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है मिस्टर ली। वहां पर मिस्टर ली बोलता है मास्टर चैंग डाओ आप बताइए कि आज आप इस फाइट में कितना परसेंट कंफर्म है कि आप इस फाइट को जीत सकते हैं। मास्टर चैंग डाओ बोलते हैं अरे मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि मैं इस फाइट को जीत सकता हूँ। वह लिंचन अभी काफ़ी ज़्यादा जवान है, मार्शल आर्ट की दो तीन टेक्निक्स जान ली, क्या उसे क्या लगता है कि वह मास्टर चैंग डाओ यानी मुझे हरा सकता है जो मैं मार्शल आर्ट टेक्निक की कितनी सालों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। वहाँ पर वो जो बंदा होता है यानी बिजनेसमैन वो कहता है तो ठीक है आपको जो भी करना है आप वो कर सकते हैं, लिंचन को जितना पीटना है पीट सकते हैं, लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, लिंचन की जान नहीं जानी चाहिए, वरना वहाँ पर वो जो मास्टर चैंग डाओ होते हैं वह कहते हैं हाँ मैं आपकी सारी बातें समझ गया मिस्टर ली, बट आप वो पेमेंट करवा देते तो अच्छा रहता, आपने कहा है ना पेमेंट। वहाँ पर ली भी बोलता हाँ ठीक है चलो पेमेंट कर दो। उसके बाद वहाँ पर ली की एक गार्ड आती है और वो अपने हाथ में एक कार्ड ली होती है और उसके बाद वो जो गार्ड होती है वह कहती है ये लीजिए मिस मास्टर चांग डाओ आपका कार्ड, आपने जितने पैसों की डिमांड की थी ना उससे बहुत ही ज़्यादा इस कार्ड में पैसे और इस कार्ड का पासवर्ड आपका बर्थडे की। वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और कहते हैं चलिए अब मैं चलता हूँ, अब फाइट का समय हो चुका है। गाइस यहाँ पर मास्टर चैंग डाओ मिस्टर ली कोई बिजनेसमैन है उससे पैसे उसे ले रहा है हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन को हराने के लिए। ये क्या मिस्ट्री है हमें आगे समझ में आएगा। वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ जा ही रहा होता है तभी बिजनेसमैन री उसे रोक लेता है और कहता है आपको उस लड़के से सावधान रहने की ज़रूरत है, वो शायद अपनी पावर से आपको शॉक कर सकता है। मास्टर चैंग डाओ भी बोलते हैं आप चिंता मत करिए मैं उसे हरा सकता हूँ। ली भी बोलता है तो ठीक है आपको जो भी करना आप करिए, लेकिन उसकी जान नहीं जानी चाहिए। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड करते हैं। मैं इसका नेक्स्ट एपिसोड जल्दी अपने चैनल पर डालने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो पसंद आई हो ना तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, bye bye. और इसका नेक्स्ट एपिसोड चाहना तो कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you.
तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा सर्चिंग फॉर इमोर्टल्स एपिसोड twelve को। तो गाइस अगर आपने हमारे पिछले किसी भी एपिसोड को मिस कर दिया है ना, तो एक बार चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चेकआउट जरूर करें, वहां पर आपको सारे एपिसोड्स के लिंक मिल जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें अरीना का सीन दिखाया जाता है। अरीना के बीच में हमें उइया को दिखाया जाता है। उइया भी एक सीट पर बैठा हुआ होता है। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन उइया को देखता है और कहता है अरे ये तो वो शॉपकीपर उइया है। गाइस आपको याद होगा हमारे मेन कैरेक्टर ने अपने मास्टर द्वारा दिया गया लॉकेट इसी उइया को बेचा गया होगा। वहां पर हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन सोचता है ये उइया काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस है, एक तो इसके पास इतना पैसा है, ऊपर से वह इस फाइट में भी आ गया। इस फाइट्स में केवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लोग को इन्वाइट किया गया है। लिंचन भी सोचता है चलो यार इस मैटर को साइड हटाओ। और हमें दिखाया जाता है गाइस इस पूरी फाइट को लाइव होने के लिए ना कुछ रिपोर्टर्स भी आए थे। वहां पर घुंघरालो बालों वाला रिपोर्टर्स होता है जो कहता है हेलो गाइस, आज मैं आप लोग को मास्टर चैंग डाओ का एक लाइव स्ट्रीम फाइट दिखाऊंगा। हाँ मैं जानता हूँ मेरी कुछ वीडियो में गालियाँ भर भर कर मिली थी, लेकिन आपको मास्टर चैंग डियान का ये लाइव देखकर मजा ही आ जाएगा। वहाँ पर गेट खुलता है और मास्टर चैंग डियान कमरे से बाहर निकलता है और तभी बहुत सारे लोग सीधे मास्टर चैंग डाओ के पास जाते हैं, इंटरव्यू इंटरव्यू लेने लगते हैं और फोटो वोटो भी खींचने लगते हैं। वहां पर गार्ड रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये तो इंटरव्यू वाला पहले पहुंच जाता है और कहता मास्टर चैंग डाओ आज यहां पर आपको किसी ने चैलेंज किया है तो आपको इसके बारे में क्या कहना है। मास्टर चैंग डाओ भी बोलते हैं मैं चाहता हूँ कि हमारे यंगर जनरेशन के लोग आकर मुझे चैलेंज करें ताकि उन्हें मार्शल आर्ट के बारे में और भी ज़्यादा पता चले, और मुझे विश्वास है कि एक दिन कोई ना कोई मुझे सरपास कर जाएगा और मार्शल आर्ट को और भी ज़्यादा आगे लेकर जाएगा। रिपोर्टर भी बोलता है मास्टर चैंग डाओ आप हमारी ऑडियंस को क्या बोलना चाहते हैं। मास्टर चैंग डाओ भी बोलते हैं मैं कुछ नहीं, बल्कि आप लोग फाइट में ही जो भी देखना वो देख लीजिएगा। तभी वहां पर दरवाज़ा खुलता है और नॉर्थन मार्शल आर्ट एकेडमी के कुछ एल्डर्स आ जाते हैं। मतलब गाइस ये लोग भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्टिस्ट होते हैं। जो लाइव कर रहा होता है वो कहता है गाइस यहाँ पर नॉर्थन एकेडमी के भी मार्शल आर्टिस्ट आए हैं, सच में यह बैटल काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन भी उन नॉर्थन एकेडमी के मार्शल आर्टिस्ट को देखता है और वहाँ पर एक मोटा बंदा होता है जो चल रहा होता है ना, जैसे पूरी जमीन ही हिल रही होती है। लिंचन सोचता है सच में बंदा काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, जैसे पिलर की तरह लग रहा मारेगा जैसे एक ज़मीन पर पूरा ज़मीन ही फट जाएगी। उसके बाद गाइस हमें अरीना का सीन दिखाया जाता है जहां पर जो रेफरी होता है वो आ जाता है और कहता है आप सभी लोगों का यहाँ पर आने का बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया।
आज जिस बंदे ने मास्टर चैंग डाओ को चैलेंज किया है वह एक यंगस्टर है जिसका नाम है लिंचन। तो आज की फाइट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। लिंचन पर स्पॉटलाइट डाली जाए और हमारे मेन कैरेक्टर पर स्पॉटलाइट डाली जाती है, जिससे हमारा मेन कैरेक्टर का चेहरा दिख जाता है। लोग आपस में बातें करने लगते हैं, सच में ये बंदा मास्टर चैंग डाओ के साथ फाइट करेगा, इसकी तो अभी एज भी ज़्यादा नहीं लगती, क्या ये बहुत ही ज़्यादा रिच फैमिली का कोई यंग मास्टर है जो बहुत ही ज़्यादा एरोगेंट और मार्शल आर्ट को कुछ समझता ही नहीं है। वहां पर लाइव स्ट्रीमर भी बोलते हैं, देखिए गाइस यहाँ पर लिंचन ने हमारे मास्टर चैंग डाओ को चैलेंज किया जो एक यंगस्टर है और उसकी एज भी ज़्यादा नहीं है, तो आज की फाइट लगता है काफ़ी ज़्यादा बोरिंग होने वाली है। बट मैं कहता हूँ ना, बोरिंग तो मैं होने नहीं दूंगा, मैं लाइव स्ट्रीम में ऐसे मज़ेदार मज़ेदार शब्द बोलूंगा। उसके बाद गाइस हमें वहां पर एक बंदे को दिखाया जाता है जो आता है, जो गाइस होता है साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी का लीडर, उसके साथ उसके दो डिसाइपल भी होते हैं। साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी के लीडर को देखकर वहां पर मास्टर चैंग डाओ से ग्रीट करते हैं और कहते हैं आपका यहां पर आने के लिए धन्यवाद है। वहां पर साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी का लीडर भी बोलता है, अरे मैंने भी सुना है कि तुम्हें एक यंगस्टर ने चैलेंज किया है, इसीलिए तो मैंने इस फाइट में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाई है। उसके बाद गाइस हमें अरीना का सीन दिखाया जाता है जहां पर जो रेफरी होता है वो मास्टर चैंग डाओ को अरीना में बुलाता है और हमारे लिंचन को भी अरीना में बुलाता है। दोनों ही कंटेस्टेंट अरीना में एंटर करते हैं। हमारे मेन कैरेक्टर को देखकर वहां पर मास्टर चैंग डाओ मुस्कुरा देते हैं। वहां पर जो रेफरी होता है वह कहता है तो चलिए फाइट को स्टार्ट करने से पहले आप दोनों एक दूसरे को कुछ कहना चाहते हैं क्या? वहां पर जो रेफरी होता है वो फर्स्ट मास्टर चैंग डाओ को माइक देता है और कहता है मास्टर चैंग डाओ आप कुछ बोलना चाहेंगे? मास्टर चैंग डाओ मुस्कुराते हुए बोलते हैं सच में बच्चे तुम काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो, तुम इतनी ज़्यादा कम उम्र में तुम मुझे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग लगते हो, बस चिंता मत करो, मैं तुम्हें ज़्यादा तेज़ी से हिट नहीं करूँगा। रेफरी लिंचन से पूछता है लिंचन आप इस फाइट में कुछ बोलना चाहेंगे? वहां पर लिंचन बोलता है मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ मास्टर चैंग डाओ, हमारे बीच में जो भी एग्रीमेंट हुआ है उसे भूलिएगा मत, मुझे विश्वास है कि आप मुझे वो सारी चीज़ें बताएंगे। मास्टर चैंग डाओ हंसने लगते हैं और कहते हैं ठीक है, अगर तुम मुझे हराओगे तो ना एग्रीमेंट फॉलो होगा, अगर तुम मुझे नहीं हरा पाए तो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं बताने वाला हूँ। वहाँ पर लिंचन भी मान जाता है। तो रेफरी भी बोलता है फाइट को स्टार्ट करने से पहले आपको डेथ सर्टिफिकेट पर साइन करना होगा कि अगर अगर इस फाइट में किसी को भी कुछ भी हो जाता है तो यहाँ पर दूसरा बंदा उसका जिम्मेदार नहीं होगा। लाइव स्ट्रीमर भी बोलता है गाइस देख रहे हैं यहाँ पर डेथ सर्टिफिकेट पर साइन हो रहा है, यहाँ पर मुझे लगता है कि वो जो यंगस्टर है उसके लिए मुझे पहले से ही एम्बुलेंस को कॉल कर देना चाहिए। आप लोग को क्या लगता है जल्दी जल्दी कमेंट करिए। ये सारी बातें वहाँ पर लाइव स्ट्रीमर कर रहा होता है और हमें वहीं पर दिखाया जाता है जहाँ पर लाइव स्ट्रीम हो रहा होता है, बहुत सारे बंदे देख रहे होते हैं और हमारी लिंचन की गर्लफ्रेंड भी अपने दोस्त के साथ जा रही होती है। उसकी दोस्त बोलती है अरे ये तो लिंचन है ना, सच में इसने मास्टर चैंग डाओ को चैलेंज किया है, सच में बंदा काफ़ी ज़्यादा हैंडसम और काफ़ी ज़्यादा मुझे तो इंटरेस्टिंग लग रहा है।
तुम तो इसकी गर्लफ्रेंड थी ना। वहाँ पर गाइस इस लड़की का नाम जियावे होता है, इसको अपने एपिसोड फर्स्ट में देखा था। जियावे भी सोचती है मैंने उस जैसा बेवकूफ़ आदमी कभी नहीं देखा। एक तो उसके हाथ से दस बिलियन की उसकी कंपनी चली गई, साथ ही साथ अब वो मास्टर चैंग डाओ को चैलेंज कर रहा है, मर जाने दो मेरे को क्या होता है। उसके बाद गाइस हमें यहाँ से सीन शिफ्ट किया जाता है और हमें काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लड़की को दिखाया जाता है। वो भी इस फाइट को देख रही होती है और कहती है इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर लिंचन सच में मास्टर चैंग डाओ को चैलेंज करने वाला है। आखिर इस लिंचन ने मार्शल आर्ट कब सीखा? चलो मैं भी फाइट के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और गाइस यहाँ पर देखना मतलब पूरी जगह ही ये फाइट को लाइव किया जा रहा होता है। और इधर हमें अरीना का सीन दिखाया जाता है। अरीना में that contract पर साइन हो जाता है। उसके बाद जो रेफरी होता है वह कहता है आप सभी का यहाँ पर इंतजार बहुत ही ज़्यादा खत्म हो चुका है, तो चलिए फाइट को स्टार्ट करते हैं। दोनों कंटेस्टेंट अरीना में आ जाते हैं, जहाँ पर मास्टर चैंग डाओ लिंचन की तरफ देख कर बोलते हैं तुम जूनियर हो तो पहला मूव तुम मुझ पर कर सकते हो। वहां पर लिंचन सोचता है अगर मैं मास्टर चैंग डाओ पर पहला मूव करूंगा तो मास्टर चैंग डाओ मेरी फाइट की सारी कमजोरियां जान लेंगे, इसलिए मैं तो फर्स्ट मूव करने वाला नहीं हूं। इसलिए वो मास्टर चैंग डाओ से बोलता है मास्टर चैंग डाओ मैं भी आपके केस में बोल सकता हूं, आप बहुत ही ज़्यादा बूढ़े हो चुके हैं तो आप पहला मूव कर सकते हैं, मैं बूढ़े लोगों की थोड़ी सी इज्जत करता हूँ। वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ ये बात सुनते हैं और थोड़ा सा अजीब सा मुँह बनाते हुए कहते हैं तो तुम चाहते हो मैं फर्स्ट मूव करूं तो इसके परिणाम को भुगतने के लिए तैयार रहना। मास्टर चैंग डाओ अपना पोस्ट बनाते हैं। वहां पर जो मास्टर चैंग डाओ होते हैं वह तुरंत अपनी मार्शल आर्ट का यूज़ करते हुए काफ़ी ज़्यादा भयानक गति से एक उड़ते हुए सीधे लात मारते हैं हमारे मेन कैरेक्टर को। बट हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन उनके अटैक को डॉच करने लगता है। दोनों के बीच में ऐसे फाइट्स होने लगती है। इधर जो नॉर्थन मार्शल आर्ट अकेडमी का लीडर होता है वह कहता है ये फाइट ज़्यादा देर तक चलेगी नहीं, यहाँ पर ये जो लड़का है वो मास्टर चेंग डाओ के तीन पंच को भी नहीं झेल पाएगा। अगर तीन पंच यहाँ पर लिंचन को पड़ गया तो पक्का ही एलिमिनेट हो जाएगा। लोग ऐसे ही बातें करने लगते हैं तीन पंच दो पंच में। वहाँ पर जो साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी का लीडर होता है वह कहता है अरे तुम लोग अभी बच्चे हो, उस बच्चे के पोस्ट को ध्यान से देखो, किसी भी एडवांस मार्शल आर्ट से थोड़ा सा भी कम उसने पोस्ट नहीं बनाया है और उसकी आंखों में थोड़ा सा भी डर नहीं है, तो मुझे नहीं लगता कि ये फाइट इतनी आसानी से ख़त्म होने वाली है। उसके बाद गाइस हमें दिखाया जाता है हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन को मास्टर चैंग डाओ का पहला पंच पड़ता है और जैसे पहला पंच लिंचन को पड़ता है लिंचन भी अपनी दोनों हाथ से उसको रोकता है। लिंचन एकदम सरकता हुआ जाकर सीधे ही एरिना के एकदम जो लकड़ी लगी हुई थी उससे टकराता है, लकड़ी एकदम देखिए एकदम धुआं धुआं हो जाता है। वहां पर लिंचन भी अपने हाथों को देखता है और कहता है सच में मास्टर चैंग डाओ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन मैं भी उनसे कम नहीं हूँ, मेरे हाथों पर थोड़ा सा भी दर्द नहीं लगता, मेरी पावर काफ़ी तेज बढ़ चुकी है। लोग एकदम शौक के थे कि मास्टर चैंग डाओ का एक पंच है इस लिंचन को पड़ गया, लेकिन लिंचन को थोड़ा सा भी दर्द है या थोड़ा सा भी ऐसे चिल्लाया उल्लाया नहीं। वहां पर लिंचन भी खड़ा होता है और कहता है चलो मेरी पावर भी अच्छी खासी बढ़ी है।
वहाँ पर जो लिंचन होता है वो मास्टर चैंग डाओ से बोलता है, मास्टर चैंग डाओ आइए और लड़ते हैं, अभी तो ये शुरुआत थी। वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ भी बोलते हैं सच में तुम्हारी स्ट्रेंथ तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मेरे एक पंच को झेल गए, तो लो और भी पंचेस को मैं देखता हूँ झेल पाते हो या नहीं, मेरी पावर से यहीं तक लिमिटेड नहीं है। उसके बाद जो मास्टर चैंग डाओ होते हैं वह तुरंत लिंचन पर अटैक करते हैं, लेकिन लिंचन मास्टर चैंग डाओ के हर एक अटैक को डॉज कर रहा होता है। वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ कुछ भी कर लेकिन वह लिंचन को दूसरा पंच नहीं मार पा रहे होते हैं। वहां पर नॉर्थन मार्शल आर्ट अकेडमी का लीडर भी बोलता है आहो चलो यार देखो फाइट काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होती जा रही है। रिपोर्टर भी बोलता है गाइस मुझे यहाँ पर लगा था ये फाइट काफ़ी ज़्यादा बोरिंग होने वाली है, लेकिन देखिए यहाँ पर फाइट कितनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती जा रही है। लिंचन तो सच में काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है, वो मास्टर चैंग डाओ के हर एक अटैक को इतनी आसानी से डॉज कर रहा है। देखिए वहाँ पर रिपोर्टर भी काफ़ी ज़्यादा खुश था गाइस, क्योंकि उसकी लाइव स्ट्रीम पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आ रहे थे और उसको काफ़ी ज़्यादा सुपर चैट सुपर चैट्स भी मिल रही होती है। इधर फाइट्स का सीन दिखाया जाता है, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा भयानक तरीके से फाइट कर रहे होते हैं। यहाँ पर साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी के ना दो डिसाइपल्स भी आए हुए थे, वो भी हमारे लिंचन की स्पीड और पावर को देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक में थे। तो गाइस आखिर इस फाइट को अब कौन जीतेगा, आगे के एपिसोड्स को जानने के लिए ना आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला एपिसोड मतलब जो नेक्स्ट एपिसोड है बने होने वाला है, मैं उसमें दो एपिसोड डाल दूंगा, तो मतलब कल ही दो एपिसोड आ जाएगा। तो अगर आप अच्छा खासा इस पर सपोर्ट करते हैं तो अच्छा खासा कमेंट कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। Thank you, bye bye. तो गाइस स्वागत है आपका आज हमारे एक न्यू वीडियो में। तो गाइस आज मैं एक्सप्लेन करूंगा searching for immortal episode thirty को। तो गाइस अगर आपने हमारे पिछले एपिसोड्स को मिस कर दिया ना तो एक बार प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चेकआउट जरूर करें, मैंने इस सीरीज़ का एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दिया है। तो एपिसोड की स्टार्टिंग करते हैं। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम हमारे मेन कैरेक्टर साथ ही साथ मास्टर चैंग डाओ को दिखाया जाता है। मास्टर चैंग डाओ हमारे लिंचन की तरफ देख कर कहते हैं, लिंचन बहुत हो चुका अब ये कुत्तों बिल्ली वाले फाइट, अब यहाँ पर मैं सीरियस होने जा रहा हूँ। यहाँ पर जो साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी के कुछ डिसाइपल्स होते वह कहते हैं मास्टर यहाँ पर तो अब मास्टर चैंग डाओ सीरियस होने जा रहे हैं। मास्टर चैंग डाओ एक काफ़ी ज़्यादा फेमस मार्शल आर्टिस्ट है, हमें भी इनकी मार्शल आर्ट टेक्निक को आज देखने का मौका मिलेगा। साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी का लीडर बोलता है मास्टर चैंग डाओ के मूवमेंट को ध्यान से देखो और उन्हें एनालाइज करो और जो भी ज्ञान मिलता है वो सारी ज्ञान लेने की कोशिश करो। इधर हमें मास्टर चैंग डाओ को दिखाया जाता है। मास्टर चैंग डाओ कहते हैं देखो अब मेरी असली पावर, और मास्टर चैंग डाओ की बॉडी से बहुत ही ज़्यादा अजीब सी रोशनी निकलने लगती है। मास्टर चैंग डाओ तुरंत अपनी मार्शल आर्ट का यूज़ करते हुए इधर लिंचन पर अटैक करने लगते हैं। लिंचन भी उनसे सारे अटैक्स को डॉज करने की कोशिश करता है, लेकिन अब मास्टर चैंग डाओ का अटैक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो चुका था। मास्टर चैंग डाओ का एक अटैक हमारे लिंचन को लग जाता है। यह अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल होता है ना लिंचन सीधे जाकर पीछे वाली अरीना के दीवार से टकराता है। लिंचन भी कहता है यहाँ मास्टर चैंगडाओ की पावर बढ़ चुकी है, लगता है मास्टर चैंगडाओ को मैंने अंडर एस्टिमेट कर दिया। मास्टर चैंगडाओ ने जब उस सैंड बैग को एकदम छेद कर रख दिया था तो उन्होंने वहां पर केवल अपनी थोड़ी सी पावर दिखाई थी, लेकिन यहां पर मास्टर चैंगडाओ अपनी पूरी ताकत से अब लड़ रहे हैं। मास्टर चैंगडाओ काफ़ी ज़्यादा भयानक गति से सीधे लिंचन के पास पहुंचते हैं और उसे पकड़कर सीधे ज़मीन में पटक देते हैं। वो ऐसे ही लिंचन को उठा उठा कर पटकने लगते हैं। इधर लिंचन भी किसी तरह से खड़ा होता और कहता है नहीं, मैं ऐसे हार नहीं मान सकता, और लिंचन फिर से फाइट करने के लिए खड़ा हो जाता है। वहां पर लिंचन को ऐसे खड़ा होता हुआ देखकर मास्टर चैंगडाओ बोलते हैं सच में लौंडे तुम्हारे अंदर अभी काफ़ी ज़्यादा हिम्मत है, चुपचाप हार मान ले, तू मुझे कभी नहीं हरा सकता। वहाँ पर लिंचन कहता नहीं, मैं आपको हरा कर रहूँगा। आपने पिछली बार जब सैंड बैग को तोड़ा था तो आपने वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम पावर लगाई है, अब मैं समझ गया, लेकिन मैं अभी अभी अपनी पूरी ताकत नहीं लगा रहा था, अब मैं अभी अपनी पूरी ताकत लगाऊंगा। इधर जो सारे मार्शल आर्टिस्ट होते हैं वह कहते हैं क्या ये लिंचन पागल हो चुका है? अगर वो मास्टर चैंगडाओ को काफ़ी ज़्यादा फोर्स करता है तो मास्टर चैंगडाओ कोई ऐसा वैसा मूव कर देंगे जिसके कारण इस लौंडे की जान भी जा सकती है। इधर रिपोर्टर बोलता है गाइस ये फाइट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती जा रही है, क्या यहाँ पर सच में लिंचन मारना चाहता है? वो हार तो मान नहीं रहा है, लेकिन सच में आप लोग काफ़ी ज़्यादा अच्छा सपोर्ट दिखा रहे हैं गाइस। इस पूरी मतलब लाइव मतलब जो भी स्ट्रीम हो रहा था ना उस पर मिलियन में व्यूज आ रहे थे। इधर लाइव स्ट्रीमर भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। इधर वहां पर जो मास्टर चैंगडाओ होते वह कहते मैं अभी नोटिस कर रहा हूँ कि तू जैसे जैसे मुझसे फाइट करते जा रहा है मेरी पावर तो कम होती जा रही है, लेकिन तेरी पावर बढ़ती जा रही है। लगता है मुझे उस हद तक तूने मजबूर कर दिया कि मैं अपनी सबसे ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्ट टेक्निक का यूज़ करूं। मैंने मिस्टर ली से वादा किया था कि मैं तेरी जान नहीं लूँगा, बट लगता है मुझे वो वादा तोड़ना पड़ेगा। गाइस ये शब्द जो मास्टर चैंगडाओ मन में बोलते हैं। मास्टर चैंगडाओ एक अजीब सी मार्शल आर्ट टेक्निक का यूज़ करने लगते हैं। जितने भी मार्शल आर्टिस्ट होते हैं वह कहते हैं ये तो क्रॉस माउंटेन पाम है, यह मास्टर चैंगडाओ की एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्ट टेक्निक है। क्या यहाँ पर मास्टर सच में cross mountain palm technique use करने वाले हैं? यहाँ पर जो मास्टर चैंगडाओ होते हैं क्रॉस माउंटेन पाम टेक्निक का यूज करने लगते हैं। देख रहे हैं कितनी ज़्यादा भयानक अजीब सी एनर्जी मास्टर चैंगडाओ के चारों तरफ होती है और मास्टर चैंगडाओ सीधे ही लिंचन पर काफ़ी ज़्यादा भयानक गति से अटैक करते हैं। काफ़ी ज़्यादा भयानक क्लोन बनता है गाइस।
इधर जो लिंचन होता है वो भी मास्टर चैंग डाओ के अटैक को देखता है। लिंचन भी अपनी पावर्स का यूज करता है और काफ़ी ज़्यादा भयानक है, वो भी अटैक तैयार करता है। इस बार हमें लिंचन के हाथों पर अजीब सी एनर्जी दिखाई दी जाती है, दोनों का पंचेस आपस में टकराता है और काफ़ी ज़्यादा भयानक है, ऐसे एनर्जी एनर्जी निकलती है जिसमें दोनों ही मार्शल आर्टिस्ट पीछे चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मास्टर चैंग डाओ थे वो दो कदम और इधर जो लिंचन था वो पाँच कदम घिसकते हुए पीछे चला जाता है। लिंचन तो अरीना से भी बाहर जाने वाला था लेकिन वो बाल बाल बच जाता है। लिंचन भी बोलता है अरे बाप रे, मेरा तो हाथ एकदम पूरा दर्द करने लगा, ऐसा लग रहा है जैसे मैंने अपने हाथ को किसी पहाड़ से मार दिया है। वहां पर मास्टर चैंगडाओ भी बोलते हैं सच में लड़के तू काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है, तूने सच में मेरे क्रॉस माउंटेन पाम टेक्निक को झेल लिया, आखिर आखिर तू ऐसा कैसे कर सकता है। सभी मार्शल आर्टिस्ट काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं और कहते हैं ये कैसे हो सकता है, इस लौंडे लिंचन ने मास्टर चैंगडाओ के क्रॉस माउंटिंग पाम टेक्निक को कैसे झेल लिया। सारे मार्शल आर्टिस्ट काफ़ी ज़्यादा शौक थे। तभी साउथर्न मार्शल आर्ट एकेडमी का लीडर बोलता है यहाँ पर मास्टर चैंगडाओ की क्रॉस माउंटेन पाम टेक्निक दो फॉर्म में डिवाइडेड है, सेकंड फॉर्म काफ़ी ज़्यादा भयानक होता है। मुझे लगता है कि अगर यहाँ पर लिंचन ऐसे ही मास्टर चैंगडाओ से फाइट करता रहा तो वो यहाँ पर मास्टर चैंगडाओ पक्का ही क्रॉस माउंटेन पाम टेक्निक के सेकंड फॉर्म का यूज़ कर देंगे। अगर वह सेकंड फॉर्म का यूज़ कर देते हैं तो इस लड़के का बचना नामुमकिन है, पक्का ही इसके बॉडी के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। इधर गाइस हमें मास्टर चैंगडाओ और लिंचन की फाइट को दिखाया जाता है, दोनों ही फिर से अपने पंचेस से पंचेस टकरा रहे होते हैं। काफ़ी ज़्यादा भयानक एनर्जी बीम शूट हो रही होती है, जिसमें इस बार जो मास्टर चैंगडाओ होते हैं वो चार कदम पीछे जाते हैं, सॉरी गाइस पांच कदम पीछे जाते हैं, और जो हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन होता है वो चार कदम पीछे जाता है। गाइस यहाँ पर मास्टर पांच कदम गए थे और लिंचन चार कदम गए थे। आसपास के सभी मार्शल आर्टिस्ट फिर से काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं और कहते हैं लिंचन की पावर तो बढ़ती जा रही है, जैसे वो फाइट कर रहा है ना उसकी पावर बढ़ती जा रही है। साथ ही साथ वह इस बार मास्टर चैंगडाओ को पाँच कदम पीछे हटाने में कामयाब हो गया। इधर साउथर्न मार्शल आर्ट अकेडमी का लीडर भी बोलता है सच में यह लिंचन तो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है। इधर हमें दिखाया जाता है जो साइंटिस्ट नहीं होता है वो भी पूरे सिस्टम को डिटेक्ट कर रहा होता है और कहता है जैसे जैसे फाइट्स बढ़ती जा रही है लिंचन की पावर बढ़ती जा रही है, सच में ये क्या हो रहा है। गाइस ये सारे साइंटिस्ट ना हमारे लिंचन की पावर पर नज़र बनाए हुए रखे थे कि उसकी फिटनेस कितनी तेज़ी से बढ़ रही है और लिंचन की फिटनेस कुछ तेज़ी से ही ज़्यादा ही बढ़ रही होती है, इसलिए यहाँ पर जो साइंटिस्ट था ना वो भी काफ़ी ज़्यादा शौक था। इधर हमें मास्टर चैंगडाओ को दिखाया जाता है, मास्टर चैंगडाओ भी लिंचन की तरफ देख कर कहते हैं लिंचन तूने मुझे उस हद तक मजबूर कर दिया है कि अब मैं यहाँ पर अपनी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट मार्शल आर्ट टेक्निक का यूज़ करने वाला हूँ, जो है क्रॉस माउंटेन पाम के सेकंड फॉर्म को।
इस बार तू मेरे हाथ से बच गया तो भगवान ही तेरा मालिक है, लेकिन इसका अटैक तू झेल कर दिखा। और यह बात बोलते हुए वहाँ पर जो मास्टर चैंग डाओ होते हैं वो क्रॉस माउंटेन पाम टेक्निक के सेकंड फॉर्म का यूज़ करने लगते हैं। जैसे सेकंड फॉर्म का यूज़ करते हैं ना, अजीब सी उनकी बॉडी पर एनर्जी एनर्जी घूमने लगती है। वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ हवा की स्पीड के साथ सीधे वह लिंचन पर अटैक करते हैं। लिंचन भी इस अटैक की पावर को महसूस करता है और कहता है सच में यहाँ पर मास्टर चैंग डाओ का यह अटैक काफ़ी ज़्यादा भयानक है। लिंचन उनके इस मुंह को देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। रिपोर्टर भी एकदम आंखें गड़ाए कर देख रहा होता है। लिंचन अपने आप को शांत करता है और उसे जितने भी एक्सपीरियंस हुए थे, जितने भी उसने पावर टेक्निक cultivation किया था, उन सभी को महसूस करता है। और तब अचानक से उसे सिल्वर फिश मार्शल टेक्निक के जो सेकंड फॉर्म में था वह उसका जैसे उसे और भी ज्ञान मिलता है, जिसके कारण उसे silver fish martial art technique के थर्ड लेवल के भी बारे में पता चलता है। और गाइस यहाँ पर जो लिंचन है ना वह silver fish martial art technique के सेकंड लेवल को ब्रेक थ्रू कर लेता है और फाइनली थर्ड लेवल को सीख लेता है। और silver fish martial art technique के थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हुए मास्टर चैंग डाओ पर एक काफ़ी ज़्यादा भयानक अटैक करता है। देख रहे हैं कितना ज़्यादा भयानक अटैक हुआ है। और गाइस इस अटैक के बाद आखिर मास्टर चैंग डाओ हार चुके हैं या जीत चुके हैं, यह सब जानने के लिए आपको नेक्स्ट एपिसोड का वेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट एपिसोड अपलोड हो चुका है। तो गाइस आपका स्वागत है आज के एक न्यू वीडियो में, जिसमें आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं searching for immortal episode forty को। तो गाइस अगर आपने हमारे पिछले एपिसोड को मिस कर दिया ना तो एक बार पिछले एपिसोड को चेकआउट जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। इसकी मैंने सेपरेट प्लेलिस्ट भी बना दी है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमारे मेन कैरेक्टर को लिंचन को दिखाया जाता है, जिसने मास्टर चैंग डाओ पर silver fish martial art technique के थर्ड फॉर्म से अटैक किया था। और यह अटैक इतना ज़्यादा भयानक होता है ना, पूरा धुआं धुआं हो जाता है। जो साइंटिस्ट हमारे मेन कैरेक्टर का फिटनेस पर नजर रख रहा होता है उसकी पूरी मशीन रेड रेड बोलने लगती है। मतलब ये साइंटिस्ट भी काफ़ी ज़्यादा सॉव हो जाता है क्योंकि हमारे मेन कैरेक्टर की पावर अचानक से काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। वो साइंटिस्ट भी कहता है इस बंदे की पावर तो डबल एस लेवल की हो चुकी है। इधर हमें पूरी अरीना का सीन दिखाया जाता है। पूरी जो अरीना होती है वो टूट चुकी होती है। दोनों ही कंटेस्टेंट दो साइड गिरे हुए थे, यानी हमारा मेन कैरेक्टर भी गिरा हुआ था, मास्टर चैंग डाओ भी गिरे हुए थे, साथ ही साथ पूरा अरीना एकदम टूट टाट चुका था। इधर जो बिजनेसमैन ली देख रहा होता है वो भी हमारे मेन कैरेक्टर लिंचन की पावर देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और कहता मुझे लगा ही था यह लिंचन इतना ज़्यादा नॉर्मल नहीं है, इसके वो भी नॉर्मल नहीं थे। गाइस मदर फादर की शायद ये बातें कर रहा है। उसके बाद गाइस हमें लिंचन को दिखाया जाता है जो हिम्मत करते हुए फिर से खड़ा हो जाता है। लिंचन को खड़ा होता हुआ देखकर और मास्टर चैंग डाओ को हारता हुआ देखकर जितने भी मार्शल आर्टिस्ट आए हुए थे वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाते हैं। नॉर्थर्न मार्शल आर्ट एकेडमी का लीडर बोलता है ये कैसे हो सकता है, यहाँ पर लिंचन हार चुका है जो कुछ टाइम पहले पिट रहा था, लेकिन आखिर उसने किस तरह की पावर्स का यूज़ किया और उसने मास्टर चैंग डाओ को हरा दिया। साउथर्न मार्शल आर्ट एकेडमी का लीडर बोलता है सच में बंदा काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है और इसका फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। इधर हमें लिंचन को दिखाया जाता है, वो भी silver fish martial art technique के थर्ड फॉर्म को हमें एकदम हरा आने के बाद, मतलब मास्टर चैंग डाओ को हराने के बाद काफ़ी ज़्यादा खुश हो चुका होता है और अपना हाथ भी उठाता है और कहता है मैं जीत गया। इधर जो लाइव स्ट्रीमर होता है जो लाइव कर रहा होता है वो तो एकदम अपना मैगी होगी नाक में डाल लिया होता है, कहते ये कैसे हो गया, ये इस बंदे ने लिंचन ने मास्टर चैंग डाओ को हरा दिया और लास्ट में आखिर इसने किस तरह की मार्शल आर्ट टेक्निक का यूज़ किया। मतलब जितने भी लोग थे जो इस समय हमारे मेन कैरेक्टर को देख रहे थे वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा शौक थे। इधर जो बिजनेसमैन ली होता है वो भी कहता है ये बंदा काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस है, साथ ही साथ इसके मदर और फादर भी थे। इसके मदर और फादर इस दुनिया की जिस भी कोने में छुपे हुए ना, मैं उन्हें ढूंढ कर निकालूंगा। शायद गाइस ये हमारे मेन कैरेक्टर के मदर फादर से कोई प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट था इसका, मतलब ये भी कोई प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था लेकिन मदर फादर से कुछ कांड हुआ होगा। गाइस ये राज क्या है तो आने वाले एपिसोड्स में हमें पता चलेगा। इधर हमें जियावे को दिखाया जाता है, वही लिंचन की गर्लफ्रेंड जिसने उसे धोखा दे दिया होता है। उसकी दोस्त कहती है बाप रे यहाँ पर लिंचन तो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है, कितना ज़्यादा हैंडसम है यार, ये तो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है ना, मुझसे मिलाओ ना, मुझे तो उसका ऑटोग्राफ चाहिए। यहाँ पर जियावे भी लिंचन को ऐसा परफॉर्म करता हुआ देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाती है और कहती है सच में यहाँ पर लिंचन एक मार्शल आर्टिस्ट है और वो मास्टर चैंग डाओ को हराने में सक्षम है। मैंने तो फालतू में ही उसकी ज़िंदगी से निकलकर काफ़ी ज़्यादा बड़ी गलती कर दी है, मुझे उसके लाइफ में वापस से जाना होगा, इसके लिए मुझे लिंचन को वापस से मिलाना होगा। इधर गाइस हमें यहाँ सीन शिफ्ट किया जाता है और हमें उस बिजनेसमैन लड़की को भी दिखाया जाता है, वो भी हमारे मेन कैरेक्टर की फाइट को देख रही होती है और कहती है लिंचन ने फाइट करना कब सीख लिया, बचपन में तो ऐसा नहीं था। गाइस शायद ये लिंचन की कोई बचपन की दोस्त थी। उसके बाद गाइस हमें यहाँ से सीन शिफ्ट कर दिया जाता है और हमें मास्टर चैंग डाओ को दिखाया जाता है, सॉरी चैंग डाओ को। चैंग डाओ के बंदे वंदे आते हैं और उठे उठाते उठाते हैं। वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ भी लिंचन की काफ़ी ज़्यादा तारीफ करते हैं कि तुम तो सच में काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हो, तुम इस दुनिया में नए नए चेंजेस लाओगे, तुम इतने ज़्यादा छोटे हो, तुम्हारी मार्शल आर्ट इतनी ज़्यादा भयानक है। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो भी मास्टर चैंग डाओ की तारीफ का धन्यवाद बोलता और कहता मास्टर चेंगडाओ आपने जो प्रॉमिस किया था कि आप मेरे मदर और फादर के क्लू के बारे में बताएंगे, साथ ही साथ उस लेटर में क्या लिखा हुआ है उसके बारे में बताएंगे। गाइस आपने कुछ लेटर्स को देखा होगा, शायद मास्टर चेंगडाओ या हमारे मेन कैरेक्टर के पास कोई लेटर उसके फादर द्वारा लिखा गया जिसने उसने गुंडों से छीना था। तो गाइस इस लेटर में कुछ तो लिखा हुआ जो मेरे को भी समझ में नहीं आता। मैंने सोचा था वो उधार वाला पैसा है, लेकिन उधार वाला पैसा मैटर दूसरा था। इस लेटर में कुछ तो लिखा हुआ है जो हमारा मेन कैरेक्टर ढूंढ रहा है। तो गाइस इसके बारे में थोड़ा सा हम एपिसोड्स में जानेंगे, आ, मतलब आने वाले एपिसोड्स में थोड़ा सा इसको निगलेक्ट कर दीजिए। यहाँ पर हाँ, वो जो मास्टर चेंगडाओ होते हैं वह कहते हैं इसके बारे में तुम्हें जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए ना, तुम अपने अंकल रैन के पास जाओ। अंकल रैन तुम्हारे मदर और फादर साथ ही साथ इस लेटर के बारे में मुझसे भी ज़्यादा जानते हैं, इसके बारे में वही तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन बता सकते हैं। मुझे तो केवल तुम्हारे अंकल रैन के बारे में ही पता है, अंकल रैन के पास ही तुम्हारी सारी इन्फॉर्मेशन होगी। हमारा मेन कैरेक्टर यह बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है, क्योंकि गाइस अंकल रैन कोई और नहीं बल्कि हमारे मेन कैरेक्टर के फादर के काफ़ी ज़्यादा अच्छे बेस्ट फ्रेंड हुआ करते थे, मतलब चड्डी बड्डी वाले दोस्त से समझ लिए, इतने ज़्यादा इन लोग की घनी दोस्ती थी, बिजनेस भी साथ ही साथ किया करते थे। हमारा मेन कैरेक्टर यही सारी बातें सोचकर काफ़ी ज़्यादा मतलब शौक में होता है। और तभी उसे रिपोर्टर्स भी घेर लेते हैं और कहते हैं लिंचन भाई आखिर तुम इतने ज़्यादा टैलेंटेड कैसे हो और तुमने मार्शल आर्ट कहाँ से सीखी, क्या तुम हमारी ऑडियंस को बताना चाहते हो? हमारा लिंचन भी कहता है नहीं नहीं, आज मेरा सर काफ़ी ज़्यादा दर्द कर रहा है, साथ ही साथ है मैं फाइट से काफ़ी ज़्यादा थक चुका हूँ, मैं चलता हूँ, बाय बाय। उसके बाद जो लिंचन होता है वो गाड़ी में बैठकर जा रहा होता है और वह अंकल रेन के बारे में सोच रहा होता है कि अंकल रेन आखिर अंकल रेन ये सब कैसे कर सकते हैं, मुझे अंकल रेन से मिलकर इसके बारे में सारी चीज़ें पूछना उछना होगा, इसलिए मुझे अंकल रैन की बेटी से पहले एक मीटिंग फिक्स करानी होगी। और यही बात सोचे हुए वहाँ पर जो हमारा मेन कैरेक्टर लिंचन होता है वो अंकल रैन की बेटी को फ़ोन लगा देता है जिसका नाम होता है झावे। वहाँ पर हमारा मेन कैरेक्टर झावे को फ़ोन लगाता है और गाइस झावे कोई और नहीं, हमने इस लड़की को नहीं देखा जो हमारे मेन कैरेक्टर की बैटल देख रही होती है, वही झावे। वहाँ पर लिंचन भी झावे से बोलता है झावे कैसी हो, तुम तो काफ़ी ज़्यादा चिकनी हो चुकी हो। वहाँ पर झावे बोलती है क्या मैं चिकनी हूँ, तुम तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो चुकी हो, सच में मैंने तुम्हारी बैटल देखी, तुमने तो आग लगा दी आग है। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है अरे दरअसल मुझे तुमसे एक थोड़ा सा काम था, क्या तुम अंकल रेन से मेरी मीटिंग फिक्स करा सकती हो? झावे बोलती है हाँ अंकल रेन से, मतलब वो मेरे फादर ही है ना, तो कल मैं आ रही हूँ तुम्हारे घर, उसके बाद तुम्हें लेकर मेरे फादर से मीटिंग करवा दूंगी। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है thank you झावे, मतलब वहाँ पर जो झावे होते हैं वह कहते हैं क्या thank you, अब चलो फ़ोन रखो, थोड़ा सा मुझे काम है। उसके बाद गाइस हमें यहाँ सीन शिफ्ट किया जाता है जहाँ पर जो लिंचन होता है वो जैसे अपने घर पर पहुँचता है वह देखता है कि उसके घर पर कुछ अजीब से कदमों के निशान होते हैं जो लिंचन के जूते के नहीं होते हैं। वहाँ पर लिंचन सोचता है ये तो चोर चोर क्या मेरे घर में आया था क्या, लिंचन दौड़ते हुए कमरे में जाता है और पहले उस माउंटेन को देखता है जो नहीं उसका डिजाइन उजाइन बना होता है जहाँ पर उसके मास्टर आते थे, वो सही सलामत था। लिंचन भी कहता है यहाँ पर ये सही सलामत है। घर की चीज़ों को देखता है, घर की चीज़ों को जैसे ढूंढा उड़ा गया था। लिंचन भी सोचता है लगता है यहाँ पर कोई चोर आया था, चलो इस बारे में थोड़ा सा मैं बाद में सोचूंगा, पहले मैं मास्टर से थोड़ी सी बातें कर लेता हूँ। उसके बाद वो अपने मास्टर से कांटेक्ट करता है। उसके बाद जो मास्टर होते हैं वो भी लिंचन को देखते हैं और कहते हैं लिंचन सच में तुम तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो चुके हो, तुम्हारी मार्शल आर्ट टेक्निक तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है और मैं तुम्हारी बॉडी में क्यू आई एनर्जी भी काफ़ी अच्छी खासी महसूस कर पा रहा हूँ। ऐसा फील हो रहा है कि तुम्हारी जो silver fish martial art technique है उसके तुम लेवल थ्री पर पहुँच चुके हो। सच में तुमने तो इस लेवल को काफ़ी ज़्यादा जल्दी अचीव कर लिया। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है क्या मास्टर आप मेरी का कुछ ज़्यादा ही तारीफ़ कर रहे हैं। मास्टर भी बोलते हैं तुम तारीफ़ के लायक हो, साथ ही साथ तुम्हारे घर में एक चोर आया हुआ था, क्या वह तुम्हारे घर से कुछ ले होकर गया है? लिंचन भी कहता है नहीं मास्टर, मैंने सारी चीज़ें चेक की, दरअसल मेरे घर से कुछ पैसे गायब और सामान ऐसे इधर उधर किया है, क्या आपने उस चेहरे का चोर का चेहरा और देखा? मास्टर भी बोलते हैं नहीं, मैं तो इस जगह पर सील हूँ ना, वरना जैसे वह चोर तुम्हारे घर में एंटर किया होता मैं उसे वहीं पर जान से मार देता, लेकिन मैं अभी मजबूर हूँ। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है मास्टर मैं आपकी प्रॉब्लम समझ सकता हूँ। मास्टर भी बोलते हैं चलो कोई ना, अपनी cultivation पर फोकस करो क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी में अभी चैलेंजेस ख़त्म नहीं हुए हैं। उसके बाद मास्टर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद गाइस हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है जहां पर एक लैम्बोर्गिनी हमारे मेन कैरेक्टर के घर के सामने आती है और गाइस ये होती है झावे। वहां पर झावे भी काफ़ी ज़्यादा मतलब काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है और एक लैम्बोर्गिनी में कितनी ज़्यादा मतलब ये अच्छी वाली बात है ना। उसके बाद हमारा मेन कैरेक्टर भी जाकर लैम्बोर्गिनी में बैठ जाता है। वहाँ पर जो झावे होती है वो हमारे मेन कैरेक्टर की तारीफ़ करने लगती है। उसके बाद वह कहती है मैंने तुम्हारे मदर फादर के बारे में सुना, काफ़ी ज़्यादा मुझे बुरा लगा कि तुम्हारे मदर फादर गायब हो चुके हैं और तुम्हें तुम्हारी कंपनी भी चली गई। मैं थोड़ा सा बिजनेस के कामों से थोड़ा सा दूर थी, वरना मैं तुम्हारे सपोर्ट के लिए आ चुकी थी, बट मतलब आ रही थी। और साथ ही साथ मैंने अपने फा, फादर से भी बोला था, लेकिन मेरे फादर ने मतलब पता नहीं तुम्हारी सपोर्ट क्यों नहीं किया, मैं जाकर इसके बारे में उनसे ज़रूर पूछूंगी। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है thank you झावे, मैं समझ सकता हूँ तुम बिजनेस के काम के लिए थोड़ा सा दूर थी, वैसे भी ये सारी घटनाएं काफ़ी ज़्यादा मतलब जल्दी हो गई, मेरे को भी कुछ भी समझ में नहीं आया। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। आखिर अब अंकल रेन हमारे मेन कैरेक्टर को कौन सी इन्फॉर्मेशन देंगे उसके मदर और फादर के गायब होने के बारे में, यह सब तो हमें हमारे नेक्स्ट एपिसोड्स में ही पता चलेंगे। तो वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मैं इस सीरीज़ का नेक्स्ट एपिसोड जल्दी डाल दूंगा। तो thank you, bye bye.
तो गाइस आज मैं स्वागत करता हूं आपका एक न्यू वीडियो में। तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं सर्चिंग फॉर इमोर्टल्स एपिसोड पचास को। तो गाइस अगर आपने हमारे पिछले एपिसोड्स को मिस कर दिया ना तो एक बार प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चेकआउट जरूर करें, मैंने सारे एपिसोड्स की एक प्लेलिस्ट बना दी है। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें झावे को दिखाया जाता है जो लिंचन को लेकर अपने घर आ चुकी होती है ताकि वो अपने फादर रेन से यहाँ पर लिंचन को मिला सके। और गाइस लिंचन जान रहे ना यहाँ पर अंकल रेन से क्यों मिलने के लिए आया है। उसके बाद गाइस हमें अंकल रेन को दिखाया जाता है जो शायद पूजा वूजा कर रहे थे, सॉरी गाइस पूजा नहीं बल्कि वो मेज था वहीं पर अपना सजाव जा रहे थे। वहाँ पर तभी जो झावे होती है वो अपने फादर से बोलती है, फादर दरअसल यहाँ पर आपसे लिंचन मिलने के लिए आया है, ये आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करना चाहता है। वहां पर जो लिंचन होता है वो भी अंकल रेन को ग्रीट करता है। अंकल रेन भी पीछे मुड़ते हैं और कहते हैं सच में यहाँ पर तुम काफ़ी ज़्यादा बड़े हो चुके हो लिंचन, और मैंने तुम्हारी फाइट भी देखी थी, तुम तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बंदे हो। वहाँ पर जो अंकल रैन होते वो अपने बेटी झावे से बोलते, झावे तुम्हारी मदर अंदर बुला रही है, वो तुमसे कुछ का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर पर बात करना चाहती है और मैं भी लिंचन से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ, तो तुम यहाँ से चले जाओ। वहाँ पर झावे भी कहते ठीक है फादर। वहाँ पर जो अंकल रैन होते हैं वह लिंचन से बोलते, लिंचन पहले आओ बैठो और चाय पियो। वहाँ पर लिंचन भी वहीं पर जाकर बैठ जाता है। अंकल जो होते हैं वह चाय वो लगाना शुरू कर देते हैं। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो फिर चाय पीता है और फिर चाय पीते पीते वो अंकल रैन से बोलता है, अंकल रैन दरअसल मैं आपके मतलब मेरे फादर के बारे में आपसे कुछ बातें करने के लिए आया हूँ। वहाँ पर अंकल रैन भी बोलते हैं वहाँ बताओ। वहाँ पर जो लिंचन होता है वह कहता है क्या आप मेरे फादर के बारे में कुछ जानते हैं कि वह कहाँ गायब हैं? वहाँ पर अंकल रैन बोलते हैं नहीं, मैं उनके बारे में कुछ भी नहीं जानता हूँ। तभी वहाँ पर जो लिंचन होता है वो अपने पास से एक नोट निकालता है। गाइस इस नोट पर मैंने बताना कुछ इंपॉर्टेंट लिखा हुआ था। तो इसके फादर ने लिखा था कि उनकी जान खतरे में, ऐसे वैसे कुछ लिखा था और उनके साइन भी थे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पढ़ा हुआ था। तो वहाँ पर जो अंकल रैन होते हैं वह इस नोट को देखते हैं और फिर इस नोट को साइड रख देते हैं और फिर वह लिंचन से पूछते हैं, लिंचन पहले इस मैटर को साइड रखो, मैं तुमसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। वहाँ पर लिंचन भी कहता है हाँ अंकल आप पूछ सकते हैं। वहाँ पर जो अंकल रैन होते हैं वह लिंचन से बोलते हैं, लिंचन क्या तुम अपनी कंपनी स्टार टेक्नोलॉजी के बारे में जानते हो कि आखिर वो कौन सा काम करती थी और उसका मतलब मेन एम क्या था? वहाँ पर लिंचन पूछता है स्टार टेक्नोलॉजी, दरअसल अंकल मैं अपनी कंपनी के बारे में कुछ भी नहीं जानता हूँ, दरअसल मैंने कभी इंटरेस्ट लिया ही नहीं और ना ही मैंने कभी फादर से इसके बारे में पूछा उछा था। वहाँ पर जो अंकल होते हैं वह कहते हैं चलो मैं तुम्हारी कंपनी के बारे में बताने से पहले मैं तुम्हारे फादर की जवानी के किस्से बताता हूँ। दरअसल तुम्हारे फादर ने ही पूरे स्टार टेक्नोलॉजी को फाउंड किया था और उतनी बड़ी कंपनी बनाई थी। बचपन से ही वो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड थे, वह पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे, उनकी मैथ्स है ऐसी वैसी कर देते थे एकदम।
मैं और तुम्हारे फादर कॉलेज में मिले थे और हम वहाँ पर बेस्ट फ्रेंड बन चुके थे। तुम्हारे फादर स्पेस एक्सप्लोरेशन में काफ़ी ज़्यादा मतलब पढ़ना वढ़ना चाहते थे और गाइस यहाँ की थोड़ी सी टेक्नोलॉजी ज़्यादा हाईटेक है ना, तो ये लोग स्पेस उसमें इसमें जा सकते थे इस टाइम। तो यहाँ पर अंकल रैन बताते हैं तुम्हारे फादर इंटर्नशिप के चक्कर में स्पेस एक्सप्लोरेशन मिशन पर गए थे, जहाँ पर उन्होंने कुछ अजीब सी गुफा वुफा को एक्सप्लोर किया। उनका उस गुफा से इतना ज़्यादा इंटरेस्ट बढ़ गया कि वह उस गुफा से आए, उसके बाद वह दूसरी दुनिया का दरवाज़ा खोज खोजने वोजने लगे। उनका मेन एम था इमोर्टल्स की खोज करना। और जब वो अपना ग्रेजुएट हुए तो उन्होंने एक स्पेस एजेंसी में जॉब भी लिया और फिर उन्होंने स्पेस एजेंसी को छोड़कर अपना स्टार टेक्नोलॉजी कंपनी बनाया। वह इतनी ज़्यादा टैलेंटेड और उनके इनोवेशन के कारण स्टार टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा बड़ी एक जाइंट ग्रुप बन गई और उसमें इन्वेस्टर्स की लाइन लग गई और कुछ ही कुछ ही सालों में यह कंपनी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई। तुम जानते हो तुम्हारे फादर स्टार टेक्नोलॉजी में जियानियन प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे। चलो जियानियन प्रोजेक्ट के बारे में तुम तो कुछ नहीं जानते होगे। वैसे क्या तुम एक और बात जानते हो? तुम्हारे जो फादर थे वह कभी भी बिजनेस नहीं करना चाहते थे। उनका बिजनेस में आने का केवल एक ही मतलब था, दरअसल उन्हें पैसा चाहिए था स्पेस एक्सप्लोरेशन प्रोजेक्ट के लिए। और पैसा कहाँ से आएगा, वो तो एक अगर नौकरी करते तो इतना पैसा कहाँ था जहाँ पर वो अपनी रिसर्च कर सके। इसलिए उन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया। बिजनेस में वो काफ़ी ज़्यादा बड़े इन्वेस्टर्स लाए, अपनी टेक्नोलॉजी लाई, कंपनी लाई, ये सब किया और जिसके कारण उनकी कंपनी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई। उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी। और फिर उन्होंने पैसों का यूज़ करते हुए अपना प्रोजेक्ट डीप एक्सप्लोरेशन चालू किया, जहां पर वह दूसरी दुनिया के दरवाजे के बारे में रिसर्च कर रहे थे कि कैसे दूसरी दुनियाओं के बारे में जाना जाए और बहुत सारी दूसरी दुनिया जहां पर पावर्स और cultivation भी मौजूद है। और तुम सोच रहे हो कि मैं इसके बारे में इतना ज़्यादा डिटेल में कैसे जानता हूँ, तो दरअसल तुम्हारे फादर एक दिन बहुत ज़्यादा पी चुके थे और तभी उन्होंने मुझे ये सारी बातें बताई। उनका ये आइडिया जानते हो कहाँ से आया था? मैंने कहा ना वो मुझसे कॉलेज में मिले थे और कॉलेज में ही वो इंटर्नशिप पर गए थे स्पेस में, तो एक अजीब सी गुफा में पहुंचे थे, मतलब स्पेस में ही, और वह गुफा काफ़ी ज़्यादा अजीब थी। उन्होंने पता नहीं उस गुफा में क्या रिसर्च किया, क्या सीखा, और तब उन्हें दूसरी दुनियाओं के बारे में आइडिया लगा। वह चाहते थे कि वह इस दुनिया को बताएं कि दूसरी दुनिया भी है जहाँ पर cultivation पावर क्या क्या मौजूद है। उन्होंने मुझे मतलब पिए हुए थे पर भी इस प्रोजेक्ट के बारे में ज़्यादा नहीं बताया। ये बताया कि वो इंटर्नशिप में गुफा उफा में गए थे, उसके बाद उन्होंने बिजनेस खोला और सारा प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट चालू किया। वहाँ पर लिंचेंस बोलता है क्या मेरे फादर ऐसे लोगों को ढूंढ रहे थे जो दूसरी दुनिया में जिनके पास पावर्स हैं, जिन्हें आप सिंपल से इमोर्टल्स बोल सकते हैं। वहाँ पर जो वो अंकल रैन होते हैं वह कहते हैं हाँ, दरअसल तुम्हारे फादर कुछ टाइम पहले जब वह गायब हुए थे तो मेरे पास आए थे और उन्होंने मुझसे कहा था रैन, हो सकता है कि मैं और मेरी बीवी कुछ टाइम बाद कहीं छुप जाएं। दरअसल हमारे पीछे कुछ तो है जो हम तुम्हें नहीं बता सकते, लेकिन एक बात ध्यान रखना, अगर हम कुछ दिन बाद यहाँ से गायब हो जाते हैं तो तुम कंपनी के मामले में किसी भी तरह से इंटरफेयर मत करना, ना ही मेरे बेटे की कोई मदद करना और ना ही मुझे ढूंढने की कोशिश करना। तुम्हारे फादर के कहने की वजह से ही मैंने कंपनी के मैटर में कोई इंटरफेयर नहीं किया और ना ही तुम्हारी कोई सपोर्ट किया। वहाँ पर लिंचन भी यह बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और कहता है क्या ये सारी चीज़ें आपको फादर ने बोली थी। वहाँ पर अंकल रैन भी बोलते हैं हाँ तुम्हारे फादर उस टाइम कुछ ज़्यादा ही मुझे घबराए हुए लग रहे थे। वहाँ पर लिंचन भी सोचता है यानी मेरे फादर किडनैप नहीं हुए हैं बल्कि वह कहीं छुपे हुए हैं, लेकिन आखिर वह क्यों छुपे हुए हैं? क्या वह जियानियन प्रोजेक्ट के लेकर कुछ गड़बड़ उड़बड़ हुआ था? मुझे इसके बारे में थोड़ा सा और भी ज़्यादा इन्वेस्टिगेट करना होगा। उसके बाद जो अंकल रैन होते हैं वो चिट्ठी को उठाते हैं और कहते हैं ये क्या लेटर है। दरअसल वो भी पढ़ते हैं और कहते हैं मैं इस लेटर के बारे में कुछ भी नहीं जानता, इस लेटर पर तुम्हारे फादर के ही सिग्नेचर है, बट मैं इस लेटर को अपने जीवन में पहली बार देख रहा हूँ। यह बात सुनकर लिंचन काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है और कहता है यानी उस मास्टर चैंग डाउ ने लेटर के बारे में सच्चाई नहीं बताई, मुझे काफ़ी ज़्यादा उस पर गुस्सा आ रहा है। वह एक मार्शल आर्टिस्ट था, उसने कसम खाया था कि वह मुझे लेटर के बारे में सच्चाई बताएगा, लेकिन उसने लेटर के बारे में सच्चाई नहीं बताई। मैं यहाँ से निकलने के बाद पहले मार्शल आर्ट एकेडमी जाऊँगा और उस मास्टर चैंग डाउ से इसके बारे में पूछूंगा कि आखिर उसने मुझसे झूठ क्यों बोला। उसके बाद वहाँ पर जो अंकल रैन होते हैं वह लिंचन से बोलते हैं लिंचन दरअसल मैं तुम्हें एक एडवाइस देना चाहता हूँ। तुम्हें याद होगा तुम्हारी स्टार टेक्नोलॉजी में एक बंदा है जिसका नाम है ली। गाइस आपको याद होगा ना, जिसने मतलब कुछ टाइम पहले जो बंदा हमारे मेन कैरेक्टर का डेटा एनालाइज कर रहा था वो बिजनेसमैन ली। वहाँ पर अंकल रैन वही बोल रहे होते हैं कि उस ली से थोड़ा सा सावधान रहना, दरअसल जो ली है वह तुम्हारे फादर के साथ ही कंपनी में उनका असिस्टेंट हुआ करता था। तुम्हारे फादर को उस पर काफ़ी ज़्यादा भरोसा था, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा कमीना था। तुम्हारे फादर के गायब होने के बाद उसने पूरी कंपनी को अपने हाथ में कर लिया। दरअसल तुम्हारे फादर के बाद इस बंदे ने कंपनी में काफ़ी ज़्यादा दबदबा और काफ़ी ज़्यादा इस कंपनी में समझो सपोर्ट रिपोर्ट पा गया था। और जैसे तुम्हारे फादर गायब हुए तुरंत उसने पूरी कंपनी को अपने हाथ में ले लिया। मुझे ऐसा लगता है कि शायद ऐसा हो सकता है तुम्हारे मदर और फादर के छिपने का कारण जियानियन प्रोजेक्ट साथ ही साथ यह ली भी हो सकता है। तो ली के पीछे जाने से पहले काफ़ी ज़्यादा सतर्क रहना। वहाँ पर लिंचन भी कहता है ठीक है अंकल मैं आपकी बातों का ध्यान रखूँगा। लिंचन भी सोचता है चलो अब इस ली के बारे में थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट किया जाए, आखिर ये जियानियन प्रोजेक्ट क्या है और थोड़ा इस ली के बारे में भी इन्वेस्टिगेट किया जाए। उसके बाद वहाँ पर जो लिंचन होता है वो अंकल रैन के अब घर से जाने लगता है। अंकल रैन भी कहते हैं ठीक है चलो मैं जावे को बोलकर तुम्हें छुड़वा देता हूँ। और गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मैं इसका नेक्स्ट एपिसोड जल्दी डाल रहा हूँ, तो अपलोड भी हो गया। Thank you.
तो गाइस आपका स्वागत है आज के एक न्यू वीडियो में, जिसमें मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूं searching for immortals episode sixty को। तो गाइस अगर आपने हमारे पिछले किसी भी एपिसोड को मिस कर दिया ना, तो मैंने इस सीरीज़ का एक सेपरेट प्लेलिस्ट भी बना दिया है, तो आप उसमें जाकर सारे एपिसोड्स को देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आते हैं कहानी की मेन स्टोरी लाइन पर। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें लिंचन को दिखाया जाता है जो झावे की गाड़ी में बैठकर वहाँ से जा रहा होता है और सारी बातें सोच रहा होता है कि आखिर मास्टर चैंग डिया ने उसे झूठ क्यों बोला, पहले उसे जाकर मास्टर चैंग डियाओ से मिलना चाहिए। तो रास्ते में ही मास्टर चैंग डियाओ का मार्शल आर्ट अकेडमी पड़ता है। वहां पर जैसे गाड़ी गुजरती है ना, वहां पर लिंचन भी जावे से बोलते है, जावे यहीं पर गाड़ी रोक दो, दरअसल मुझे मार्शल आर्ट अकेडमी में मास्टर चैंग डाओ से कुछ काम है। जावे बोलती है मतलब रात हो गई है, सात आठ बज रहे हैं, तो इतनी रात को तुम्हें वहाँ पर जाना ठीक होगा ना। वहाँ पर लिंचन भी पूछता हाँ तुम यहीं पर रोक दो, दरअसल मुझे मास्टर चैंग डाओ से कुछ इंपॉर्टेंट काम है। तो वहाँ पर जावे भी अपनी कार को वहीं पर रोक देती है और फिर वहाँ पर जो लिंचन होता है वो कार से बाहर निकल जाता है। उसके बाद जावे वहाँ से चली जाती है। जो लिंचन होता है वह थोड़ा सा गुस्से में होता है और वह मन ही मन सोचता है आखिर इस मास्टर चैंग डाओ ने मुझसे झूठ क्यों बोला। उसने कहा था कि वह लेटर के बारे में जानता है, लेकिन उसने मुझे लेटर के बारे में सच्चाई नहीं बताई। आज मैं सारी बातें उससे पता कर कर रहूँगा। इसलिए वहाँ पर जो लिंचन होता है वो मार्शल आर्ट अकेडमी के गेट पर पहुँच जाता है, लेकिन आज मार्शल आर्ट अकेडमी थोड़ी सी ज़्यादा ही शांत लग रही होती है। लिंचन भी सोचता है अरे मतलब अभी तो सुबह की फाइट हुई थी और मार्शल आर्ट अकेडमी रात को इतनी ज़्यादा शांत क्यों, अभी तो सात आठ ही बज रहे हैं और रात में मार्शल आर्ट अकेडमी इतनी शांत नहीं होती, कोई ना कोई प्रैक्टिस करता, लाइट उट जलती है। लिंचन पहुंचता है और देखता है कि सारा चीज़ें वैसे टूटी फूटी पड़ी हैं, यहाँ पर कोई साफ सफाई भी नहीं की गई है। वहाँ पर लिंचन भी सोचता है अरे आखिर ये क्या हो रहा है, यहाँ पर साफ सफाई थोड़ी सी भी नहीं हुई है। मार्शल आर्ट अकेडमी जितना टूटा फूटा था हमारी फाइट के बाद उतना ही टूटा फूटा है। हमें वहाँ पर मास्टर चैंग डाओ को दिखाया जाता है। मास्टर चैंग डाओ अजीब तरह से बैठे होते हैं। वहाँ पर लिंचन भी सोचता है मास्टर चैंग डाओ आप यहाँ पर अजीब तरह से क्यों बैठे हैं, आप फाइट हारने के बाद डिप्रेशन में तो नहीं चले गए हैं? अरे आपको डिप्रेशन में जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आप सच में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, मैंने आप जिससे मास्टर कभी भी नहीं देखा है। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो देखता है कि मास्टर चैंग डाओ कोई भी रिप्लाई नहीं दे रहे हैं, इसलिए वो मास्टर चैंग डाओ के पास जाता है और उन्हें टच कर कर बोलता है मास्टर चैंग डाओ। और जैसे वो मास्टर चैंग डाओ को टच करता है वह देखता है कि मास्टर चैंग डाओ मर चुके होते हैं, किसी ने उन्हें जान से मार दिया होता है। यह देखकर लिंचन काफी ज्यादा शौक हो जाता है। लिंचन आसपास देखता है मास्टर चैंग डाओ के मैनेजर को भी किसी ने जान से मार दिया था। लिंचन भी देखता और कहता है मास्टर चैंग डाओ के मैनेजर को गला घोंट कर मारा गया है और ऐसा लगता है कि मतलब एक ही झटके में गला घोट दिया गया है। आखिर यह सब किसने किया है? लगता है यहाँ पर कोई बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्टिस्ट आया होता है। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो देखता है, मतलब ऐसे थोड़ा लाइट उठ जलाता है तो उसे दिखाई देता है। लगता है इस टाइम जब अटैक हुआ था ना तो इस मार्शल आर्ट एकेडमी में जितने डिसाइपल थे सभी को जान से मार दिया गया होता है। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो मास्टर चैंगडाओ को सीधा करता है और उनकी बॉडी पर बने हुए निशान को देखता है। ऐसा लग रहा होता है कि जैसे उनके छाती पर पीछे से अटैक किया गया है और एक ही झटके में उनकी जो छाती के अंदर हड्डियां वड्डियां सारी थी वो तोड़ दिया गया है। लिंचन भी सोचता है आखिर ये कौन सा मार्शल आर्टिस्ट कर सकता है। लिंचन भी सोचता है एकदम ऐसा अटैक लग रहा ना जैसे मास्टर चैंगडाओ ने उस सैंड बैग पर किया था, नहीं सैंड बैग पर ऐसे मुक्का मारा था और पूरा फट गया था। ऐसे ही यहाँ पर मास्टर चैंगडाओ के पीछे से एकदम अटैक किया गया है, जैसे मतलब पीठ पर मारा गया और पूरा छाती से ऐसे आर पार हो गया है। इतना ज़्यादा भयानक मार्शल आर्टिस्ट कौन हो सकता है? मतलब ऐसा पूरे सिनेरियो को देखकर लगता है कि मास्टर चैंगडाओ मतलब उनका ध्यान नहीं था और पीछे से उस बंदे ने इतने ज़्यादा भयानक मास्टर चैंगडाओ पर अटैक किया ना, मास्टर चैंगडाओ मतलब कोई भी रिएक्शन नहीं दे पाए। लेकिन आखिर वह बंदा हो कौन कर सकता है? मतलब इतना ज़्यादा भयानक मार्शल आर्टिस्ट ने पूरे मार्शल आर्ट एकेडमी के सभी लोगों को जान से मार दिया, ऐसा मुझे लगता है। रुको, पीछे कोई तो है, मुझे पीछे कुछ अजीब सी आभा महसूस हो रही है। वहाँ पर जो लिंचन होता है उसके पीछे हमें एक मिस्टीरियस लड़की को दिखाया जाता है जिसने मास्क लगाया होता है। लिंचन भी कहता है कौन है मेरे पीछे। लिंचन पीछे मुड़कर देखता है, गाइस वहां पर एक मिस्टीरियस लड़की थी जो अजीब सा एक सुई निकालती है और सीधे लिंचन की तरफ चला देती है। मतलब काफी तेजी से उस लड़की ने चलाया था जैसे वो एक ट्रेन असैसिन हो। वहां पर लिंचन उस सुई को डॉज करने की कोशिश करता है लेकिन सुई काफी ज्यादा तेज थी, वह लिंचन की गर्दन में जाकर लग जाती है। लिंचन भी तुरंत वहीं पर बेहोश हो जाता है। उसके बाद गाइस लिंचन की आंखों खुलती है तो वह देखता है उसके चारों तरफ मोटी मोटी चैन से उसे बांध कर रखा गया है। यह देखकर लिंचन काफी ज्यादा शौक हो जाता है और कहता है ये क्या, मुझे कहां पर किडनैप कर कर ला दिया गया है। वहां पर जो लिंचन होता है वह कहता है मुझे पहले अपने आप को काम रखना होगा। दरअसल मैंने कल से फाइट किया था मास्टर चैंगडाओ और उसके बाद अंकल रैन से मिलने चला गया था। इसी भाग दौड़ में मेरी क्यूआई एनर्जी सारी खत्म हो चुकी है, मुझे पहले उससे एनर्जी को स्टोर करने की ज़रूरत है, इसलिए मुझे अपना पहले ध्यान लगाना होगा। जैसे मेरी एनर्जी स्टोर हो जाती है मैं अपनी पावर्स का यूज़ करते हुए इस पूरी चेन को बहुत ही आसानी से तोड़ सकता हूँ, लेकिन पहले मुझे अपनी एनर्जी को रिस्टोर करना होगा। तभी वहाँ पर जो वो लड़की असैसिन होती है वो आ जाती है और कहती है क्या कमाल की बात है, मेरा ये बेहोशी की दवा एक स्पेशल टाइप की बेहोशी की दवा है। जब मैं किसी बंदे पर अटैक करती हूँ तो उसको होश में आने में कम से कम पंद्रह घंटे लग जाते हैं, लेकिन तुम तो कुछ ही घंटों में होश आ गए हो। सच में ये काफ़ी ज़्यादा अजीब बात है। वैसे तुम तो काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड भी हो। वहाँ पर लिंचन भी कहता है मुझे पहले अपनी इंटरनल क्यूआई एनर्जी को रिस्टोर करना होगा, उसके बाद मैं इस असैसिन से निपटूंगा, तब तक मुझे इसे बहकाना होगा। वो लड़की भी बोलती है वैसे चलो लिंचन थोड़ी सी तुम्हारी पास्ट के बारे में बात कर लिया जाए। वह सारी मतलब लिंचन की पास्ट के बारे में बातें बताने लगती है और ये वो भी बताती है कि तुम्हारा अभी कुछ ही टाइम पहले गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप हो गया है, साथ ही साथ तुम पहले काफ़ी ज़्यादा चोमू हुआ करते थे, तुम्हें गुंडे भी पीट कर चले जाते थे, लेकिन अचानक कुछ दिन पहले तुम इतने ज़्यादा टैलेंटेड और इतने ज़्यादा पावरफुल कैसे हो गए कि इतने ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्टिस्ट मास्टर चैंगडाओ को भी हरा सकते हो। आखिर ये सब कैसे हुआ, जल्दी से मुझे बताओ। यहाँ पर लिंचन भी सोचता है मुझे इस लड़की को बहलाना फुसलाना होगा ताकि मैं पहले अपनी एनर्जी को रिस्टोर कर सकूं। वहाँ पर वो जो असैसिन होती है वह कहती है लगता है तुम ऐसे नहीं बताने वाले हो, चलो अब तुम्हारे फादर के बारे में कुछ बात कर लिया जाए। दरअसल तुम्हारा फादर लिन आखिर वो पर कहाँ वो कहाँ है और तुम्हारी मदर कहाँ है, तुम उनकी लोकेशन जानते हो ना, आखिर तुम बताओ हमें कि आखिर वो लोग कहाँ छुप रहे हैं। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है मैं अपने मदर और फादर के बारे में कुछ भी नहीं जानता। वो लड़की भी कहती है हाँ तुम नहीं जानते तो चलो आखिर तुम मुझे बता सकते हो कि तुम कुछ ही दिनों में इतने ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्टिस्ट कैसे बन गए? क्या तुम्हारे मदर और फादर ने कोई सपोर्ट नहीं किया? मुझे तो पता था तुम पहले बहुत ही ज़्यादा चोमू हो, मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करो और जल्दी से चुपचाप अपनी सच्चाई बता दो वरना परिणाम भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। वहाँ पर जो लिंचन होता है वो भी सोचता है कि पहले मुझे किसी भी तरह इस लड़की को हैंडल करना होगा। वहाँ पर जो लिंचन होता है उस लड़की की तरफ देख कर कहता है हाँ दरअसल मुझे याद आ गया, मेरे मदर फादर ने मुझे कोई पिल दिया था, मैंने वो पिल खाया जिसके कारण मेरी पावर इतनी ज़्यादा बढ़ गई और मैं इतना ज़्यादा पावरफुल मार्शल आर्टिस्ट बन गया। वहाँ पर वो असैसिन भी शौक हो जाते हैं और कहते क्या तुम्हारे मदर फादर ने पिल दिया था? वहाँ पर यह पिल यह पिल क्या जियानियन प्रोजेक्ट से रिलेटेड था? वहाँ पर लिंचन भी बोलता है जियानियन प्रोजेक्ट है, मैंने इस प्रोजेक्ट के बारे में कभी भी नहीं सुना है, बट मेरे मदर फादर ने जाने से पहले मुझे पिल दे दिया था और कहा था एकदम ज़रूरत पड़ने पर खा लेना, और आखिर यह किस तरह का प्रोजेक्ट है। वहाँ पर वो लड़की भी सोचने लगती है कि आखिर ये बंदा झूठ बोल रहा है सच। गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर थोड़ा सा एंड कर देते हैं और इसका नेक्स्ट एपिसोड जल्दी चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, bye bye.
तो हेलो गाइस, आपका स्वागत है आज के एक न्यू वीडियो में, जिसमें मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूं सर्चिंग फॉर इमॉर्टल्स एपिसोड सेवेंटी को। सो गाइस, अगर आपने हमारे पिछले किसी भी एपिसोड को मिस कर दिया ना, तो एक बार चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चेकआउट जरूर करें। मैंने इस सीरीज़ का एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दिया है। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में असैसिन लड़की लिंचन पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, क्योंकि लिंचन ने कहा था उसके मदर और फादर ने उसे एक पिल दिया था जिसके कारण वह इतना ज़्यादा पावरफुल और उतनी इतनी ज़्यादा मार्शल आर्ट सीख लिया है। वहाँ पर वो असैसिन लड़की लिंचन को बहुत ही ज़्यादा गुस्से में घूर कर देखती है और कहती है, क्या तुम्हें मैं बेवकूफ़ दिखती हूँ? एक पिल से केवल तुम स्ट्रांग हो सकते हो, लेकिन तुम मार्शल आर्ट इतनी जल्दी एक पिल से नहीं सीख सकते। तो जल्दी से सच्चाई बता दो और तुम्हारे और मदर और फादर की लोकेशन कहाँ है, जल्दी से उसके बारे में बता दो, वरना तुम बहुत ही ज़्यादा पछताओगे। वहाँ पर लिंचन उस लड़की को घूर कर देखता है। वहाँ पर असैसिन भी हंसने लगती है और थोड़ी सा और कहती है, घूर कर देख रहे हो और तुम सच्चाई ऐसे नहीं बताओगे। वैसे भी मैंने पहले से ही बहुत सारी तैयारियाँ कर ली हैं, तो चलो तुम्हें स्वाद चखाया जाए। उसके बाद जो असैसिन लड़की होती है ना, वो अपने पास से एक बिजली का झटका देने वाले यंत्र को बाहर निकाल लेती है और कहती है, यह लाइटनिंग मशीन है, जब तुम्हारी बॉडी से टच करेगा तो तुम्हें जो झटका लगेगा, तुम्हें जो दर्द होगा उसकी तुम कल्पना भी नहीं कर सकते। तो चुपचाप सच्चाई बता दो वरना मैं तुम्हें यह यंत्र छुआ दूंगी। वहाँ पर लिंचन बोलता नहीं, मैं कुछ नहीं जानता। तो वहाँ पर जो असैसिन लड़की होती है वह लिंचन को झटका देने लगती है। और गाइस, इस बिजली में काफ़ी ज़्यादा मतलब पावर थी, एकदम लिंचन को ऐसा लगता है जैसे उसकी बॉडी के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। वह असैसिन लड़की रुक जाती है और कहती है, चुपचाप से जल्दी से वह सच्चाई बता दो, क्योंकि मैं भी जानती हूँ मास्टर चैंगडाओ कितने ज़्यादा पावरफुल थे, वो तो मैंने पीछे से उन पर अटैक करके एक ही झटके में मार दिया था, वरना मुझे भी उनसे फाइट करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती। तो जल्दी से सच्चाई बता रहे हुए नहीं। वहाँ पर जो लिंचन होता है वह कहता हाँ रुको रुको, मेरे पास एक और सच्चाई है जो मेरे फादर ने मुझे बताई थी। वहाँ पर वो असैसिन बोलती है, हाँ बताओ कौन सी सच्चाई। लिंचन बोलता है, मेरे फादर ने जाने से पहले मुझे एक कच्छा भी दिया था, मैंने वो कच्छा पहन लिया था जिसके कारण मेरी पावर शायद बढ़ चुकी होगी। अब उस असैसिन लड़की को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और कहती है, बहुत हो चुका, लगता है अब तुम मरने के लिए एकदम उतावले हो चुके हो, तो चलो मैं तुम्हें वो मौत का दर्द एहसास करवाती हूँ। हाँ मैं तुम्हें जान से तो नहीं मारूंगी, लेकिन इतना ज़्यादा टॉर्चर करूंगी ना तुम मरने के लिए भी भीख मांगोगे। और फिर से वो जो लड़की होती है वो फिर से अपना यंत्र लिंचन को छुआने वाली होती है। वहाँ पर लिंचन भी बोलता है, चलो अब टाइम आ चुका है कि अब इसे तोड़ दिया जाए। लिंचन तुरंत अपनी क्यूआई एनर्जी का यूज़ करता है जो रिस्टोर हो चुकी होती है और उन लोहे की सीकड़ों को एक ही झटके में तोड़ देता है। वहां पर जो लिंचन होता है वो तुरंत अपनी silver fish martial art technique का यूज करता है और सीधे उस असैसिन लड़की पर अटैक करता है। यह अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि वह असैसिन लड़की जाकर सीधे जमीन पर गिर जाती है। वहां पर वो असैसिन लड़की खड़ी होती है और कहती है, मजेदार, तुम्हें लगता है कि तुम मुझे इतनी आसानी से हरा सकते हो। वहां पर लिंचन कहता है, रुको अभी बताता हूँ। उसके बाद जो लिंचन होता है वो फिर से अपनी silver fish martial art technique का यूज करते हुए सीधे उस लड़की पर अटैक करता है, लेकिन वो जो लड़की होती है वह लिंचन के अटैक को डॉज कर जाती है और आसमान में उड़ जाती है और तुरंत अपने पास से एक चाकू निकाल लेती है और चाकू से सीधे वह लिंचन पर अटैक करती है। वहां पर जो लिंचन होता है वो तुरंत उसके पहले चाकू को डॉज करता है। उसके बाद जो असैसिन लड़की होती है वह तुरंत अपने चाकू को फिर से वापस से पकड़ती है और लिंचन पर अटैक करने लगती है। लिंचन भी उसके हर एक चाकू के अटैक को डॉज करते जा रहा होता है। लिंचन भी सोचता है सच में यह लड़की तो काफी ज्यादा तेज है, पहले मुझे इसका चेहरा देखना होगा। उसके बाद हमें दिखाया जाता है लिंचन की तरफ जो सिल्वर फिश मार्शल आर्ट टेक्निक के थर्ड फॉर्म का यूज करने वाला था। गाइस ये वही अटैक था जिसका यूज करते हुए लिंचन ने मास्टर चैंग डाओ को हरा दिया था। और जैसे Lin Chen silver fist martial art technique के थर्ड फॉर्म का यूज करता है, उसके हाथ में एक अजीब सा गोला और साथ ही साथ काफी ज्यादा भयानक लिंचन की पावर बढ़ जाती है। वहां पर लिंचन इसी पावर्स का यूज करते हुए सीधे असैसिन लड़की पर अटैक करता है। वहां पर असैसिन लड़की को भी लिंचन की ये पावर काफी ज्यादा डेंजरस लगती है और कहते हैं डैमेड, यहाँ पर इस बंदी की पावर काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, मुझे इसको रोकना होगा। तभी जो असैसिन लड़की होती है वो जो बिजली वाली मशीन नहीं होती है न, जमीन के नीचे होती है, वो अपना ऐसे लात मारते और सीधे ही हवा में उसे उड़ा देती है। और लिंचन अटैक कर रहा होता है जिसके कारण वो मशीन लिंचन की बॉडी से जाकर टच कर जाती है और लिंचन को एक काफी ज्यादा पावरफुल बिजली का झटका लगता है जिसके कारण लिंचन वो अटैक नहीं कर पाता। जो लिंचन होता है वह सीधे जाकर जमीन पर गिरता है, लेकिन वह गिरता तो है उस असैसिन लड़की के ऊपर ही। और हमें वहां पर एक अजीब सा सीन दिखाया जाता है जहां पर वो असैसिन लड़कियों के ऊपर ऐसे गिरा होता है ना जैसे वह उसकी ले रहा होता है। वहां पर असैसिन लड़की यह देखकर काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है और तुरंत अपना एक लात मारते हुए सीधे लिंचन को वापस दीवार में फेंक देती है। वहां पर वो असैसिन काफी ज्यादा गुस्सा में होती है और कहती है ठरकी इंसान, मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। और अचानक से ना उस लड़की को इतना ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि उसने जो मास्क पहना हुआ था उससे एक अजीब सी नीली कलर की रोशनी रिलीज होती है और उसका पूरा मास्क ही डिस्ट्रॉय हो जाता है। मतलब इतना ज्यादा गुस्सा आ गया था कि उसका मास्क भी उसके गुस्से के कारण डिस्ट्रॉय हो गया था। और हमें उस लड़की का चेहरा दिखाया जाता है। वहां पर वो लड़की तुरंत अपना चेहरा छुपाने की कोशिश करती है और तुरंत यहाँ के गार्ड्स को बुला लेती है। तुरंत जो गार्ड्स होते हैं ना वो भी लिंचन पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। वहां पर जो लिंचन होता है वो कहता है ये तो एक लड़की है। उसके बाद जो लिंचन होता है वो कमरे से बाहर निकलता है और भागने लगता है, लेकिन गार्ड्स तुरंत अपनी बंदूकें ले लेकर लिंचन को घेर लेते हैं और कहते हैं हिलने की कोशिश मत करना वरना हम तुम्हें गोली से जान से मार देंगे। वहां पर लिंचन भी रुक जाता है। वो असैसिन लड़की भी आती है और कहती है भागने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन यहाँ से बचकर भागना इतना ज़्यादा आसान नहीं है। वहां पर जो लिंचन होता है वो इस लड़की की तरफ देख कर कहता है आखिर ये लड़की है कौन। वहां पर लिंचन कहता है मैं भी इन सभी गार्ड्स को संभाल सकता हूँ। उसके बाद जो लिंचन होता है वो तुरंत अपनी पावर्स का यूज करते हुए उन सभी गार्ड्स पर अटैक करने लगता है, लेकिन गार्ड्स लिंचन पर गोलियां चलाने लगते हैं। लिंचन दो तीन गार्ड्स को मारता है, लेकिन एक दो गोलियां आकर सीधे लिंचन को लग जाती हैं और गोलियों से जो लिंचन होता है वो घायल हो जाता है और सीधे पीछे चला जाता है। और लिंचन काफी ज्यादा मतलब दो तीन गोलियां लग चुकी होती हैं। वहां पर लिंचन भी कहता है मैं इन बंदों का सामना नहीं कर सकता। तभी हमें दिखाया जाता है एक बंदा सीधे गोली मार देता है लिंचन के माथे पर, लेकिन जैसे माथे पर गोली मारने वाला होता है एक अजीब सा स्वाद आता है जो गोली को पूरा काट कर रख देता है। यह देखकर वो असैसिन लड़की साथ ही साथ सभी बंदे भी काफी ज्यादा शौक हो जाते हैं। गाइस हमें वहां पर एक स्वाड को दिखाया जाता है और अचानक से ही उस मतलब वहां पर जैसे शीशा उसा नहीं लगा हुआ उस शीशे को तोड़कर एक लड़की मिस्टीरियस सी आती है और वह सीधे ही लिंचन के सामने खड़ी हो जाती है। गाइस ये तो कोई कल्टीवेटर लग रही है। वहां पर वो जो लड़की होती है वो लिंचन के सामने खड़ी होती है और उसकी बॉडी से अजीब सी ब्लू कलर की लाइट भी निकल रही होती है। वहां पर लिंचन भी कहता है ये कौन है, ये तो किसी फेरी से कम नहीं लग रही है। वहां पर वो लड़की लिंचन से कहती है तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें बचाकर यहाँ से लेकर चली जाऊंगी। वहां पर वो असैसिन लड़की इस लड़की को देखकर कहती है कौन हो तुम, और असैसिन लड़की तुरंत अपने गार्ड से उसकी गन को छीन लेती है और उस लड़की पर तुरंत बहुत सारी बुलेट से फायर कर देती है। लेकिन वहां पर वो जो मिस्टीरियस सी लड़की होती है वह तुरंत अपने सामने एक फॉर्मेशन तैयार करती है और वह लिंचन से कहती है जल्दी से खड़े होकर मेरा हाथ पकड़ो। उसके बाद वह लिंचन के हाथ को पकड़ती है और कहती है चलो यहाँ से, और सीधे ही बिल्डिंग से कूद जाती है। वहां पर लिंचन बोलता है अरे तुम तो बिल्डिंग से कूद गई, आज तो मैं गया, आज तो मैं गया, मेरी शादी भी नहीं हुई है, आज तो मैं बचूंगा नहीं। वहां पर लिंचन भी देखता है कि अचानक से वो हवा में उड़ने लगा है। वहां पर लिंचन भी कहते है ये लड़की तो किसी फेरी से कम नहीं है, क्या कोई सपना मैं सो जाऊँ क्या। वो और अपना जो चेहरा होता है उस लड़की के हाथों से रगड़ने लगता है। अब लड़की को भी आ जाता है गुस्सा और सीधे वह लिंचन को ऊपर से ही छोड़ देती है, जिससे लिंचन सीधे जाकर जमीन पर गिरता है और कहता है अम्मा रे लग गई। और वहां पर वो लड़की सीधे आराम से जमीन पर उतरती है, लिंचन भाई वहीं पर बेहोश हो जाते हैं। उसके बाद गाइस यहाँ पर जो लिंचन होता है उसकी आंखें खुलती है और वो अपने आप को एक अजीब से जगह पर पाता है। लिंचन का माथा होता भी दर्द कर रहा था, साथ ही साथ लिंचन को अभी भी गोलियां वोलियां लगी हुई थी। वहां पर लिंचन सोचता है आखिर मैं अब कहाँ पर आ चुका हूँ। लिंचन अपने चारों तरफ सामानों को देखता है और कहता है ऐसा लगता है कि मैं इस जगह पर पहले आ चुका हूँ। उसके बाद जो लिंचन होता है वो बेड से उतरता है और वहां पर रखे हुए एक बोर्ड को देखता है जिस पर बोर्ड पर लिखा हुआ था गोल्डन जेड वर्ल्ड। वहां पर जो लिंचन होता है वो इस नाम को देखता है और कहता है गोल्डन जेड वर्ल्ड, एक मिनट रुको, ये तो उइया की दुकान का नाम है ना। गाइस उइया आपको याद होगा ना, वही बंदा जो कहता है मतलब जिसने लिंगडोंग से वो उसके मास्टर द्वारा दिया गया वो सामान नहीं खरीदा था, वही उइया यार, मतलब वही जो हाँ जी हाँ जी कर कर बात करता था। वहाँ पर लिंचन सोचता है आखिर वो मिस्टीरियस लड़की मुझे उइया की दुकान पर क्यों लेकर आई है। गाइस हमें थोड़ा सा बाहर मतलब बगल में सीन दिखाया जाता है जहाँ पर उइया और वो मिस्टीरियस लड़की बैठी होती है, जहाँ पर उइया भी उस मिस्टीरियस लड़की से बोलता है अरे तुम इस लड़की को इस जगह पर क्यों लेकर आई हो। वह लड़की भी बोलती है क्योंकि मैं बस केवल यही जगह जानती थी। दो तीन क्वेश्चन वहाँ पर उइया और पूछता है, वहाँ पर लड़की केवल एक ही जवाब देती है, मैं केवल इसी जगह को जानती थी। वहाँ पर उइया भी बोलता है यार मतलब क्या ही मुसीबत है, वैसे भी जो अब हो चुका है उसको क्या कहना। चलो आ गाइस आज की वीडियो की एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड कर देते हैं और इस सीरीज़ के जैसे न्यू एपिसोड्स आते रहेंगे मैं अपलोड करता रहूँगा। Thank you, bye bye.